नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आप सीटेट अगस्त 2023 जिसके लिए सीबीएसई बोर्ड ने 20 अगस्त 2023 को परीक्षा का आयोजन किया था, UPPER PRIMARY यानी कि PAPER2 के सीडीपी पार्ट का COMPLETE PAPER SOLUTION देखने जा रहे हैं। अगर आप प्राइमरी और UPPER PRIMARY previous year shift wise सभी सब्जेक्ट्स के COMPLETE PAPER SOLUTION को डिटेल में देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के बाद इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिएगा। और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों, आज के इस महत्वपूर्ण वीडियो को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, निम्नलिखित में से कौन सा प्रश्न बच्चों के समालोचनात्मक और रचनात्मक चिंतन को बढ़ावा देगा? यानी कि क्रिटिकल थिंकिंग को और क्रिएटिव थिंकिंग को निम्न में से कौन सा प्रश्न बढ़ावा देगा? देखिए, प्रश्न दो प्रकार के होते हैं, एक होता है खुले सिरे वाला प्रश्न और दूसरा होता है बंद सिरे वाला प्रश्न। ऐसे प्रश्न जिसका कक्षा में जितने भी बच्चे हैं उनके द्वारा अलग-अलग उत्तर आने की संभावना है, उसे खुले सिरे वाला प्रश्न बोलते हैं। जैसे कि अगर मैं कक्षा में ये प्रश्न बोलूं कि भारत में बेरोजगारी के क्या कारण है, तो प्रत्येक बच्चा अपने हिसाब से उसका उत्तर देगा। लेकिन अगर मैं ये बोलूं कि भारत की राजधानी क्या है, तो क्या इसमें सोचने समझने की कुछ जरूरत है? प्रत्येक बच्चे का उत्तर एक ही होगा, कॉमन होगा। यानी ऐसा प्रश्न जिसका केवल एक ही उत्तर संभव है उसे बंद सिरे वाला प्रश्न बोलते हैं। और ऐसा प्रश्न जिसके लिए बालक को अपने स्तर पर चिंतन करना पड़े, क्रिटिकल थिंकिंग करना पड़े। अब चूंकि इंडिविजुअल डिफरेंसेस के हिसाब से प्रत्येक बच्चा उसके लिए अलग-अलग तरीके से सोचेगा, इस वजह से उस प्रश्न के अलग-अलग उत्तर आने की संभावना रहेगी। इसीलिए ऐसे प्रश्न जिसके एक से ज्यादा उत्तर संभव है उसे खुले सिरे वाला प्रश्न बोलते हैं। तो समालोचनात्मक और रचनात्मक चिंतन के लिए हमेशा खुले सिरे वाला प्रश्न इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। इसी को ध्यान में रख करके उत्तर ढूंढेंगे। चौथे विकल्प से शुरुआत करते हैं। कहा जा रहा है कि आपके देश का नाम व मानचित्र पर इसकी भौगोलिक स्थिति क्या है। तो क्या इसके लिए कुछ भी सोचने समझने की जरूरत है? आपसे अगर आपके देश का नाम पूछा जाए तो क्या आपको क्रिटिकल थिंकिंग करने की जरूरत है? नहीं जरूरत है, आप बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। तो ये तो हमारा खुले सिरे वाला नहीं बल्कि बंद सिरे वाला प्रश्न है। और समालोचनात्मक चिंतन के लिए कैसा प्रश्न होना चाहिए? खुले सिरे वाला। ये बंद सिरे वाला प्रश्न था, इसलिए हमारा उत्तर नहीं होगा। तीसरा देखिए, आपके देश में कुल कितने राज्य और कितनी राजधानियां हैं। अब इसमें क्या कुछ नया सोचना है आपको? ये सब कुछ पहले से डिसाइडेड है कि हमारे देश में इतनी राजधान, राज्य हैं और जितने राज्य उतनी राजधानी। तो इसमें कुछ भी नया सोचने समझने की तो जरूरत है नहीं, तो इसलिए ये भी हमारा उत्तर नहीं होगा क्योंकि ये बंद सिरे वाला प्रश्न है और हमें खुले सिरे वाला प्रश्न को ढूंढना है। दूसरा देखिए, आपके शहर में पानी कहाँ से आता है? तो ये भी बंद सिरे वाला प्रश्न है, यानी कि कुछ भी नया सोचने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अब हमारे पास केवल एक ही विकल्प बचा, पानी के बचाव के लिए सबसे अच्छा तरीका कौन सा हो सकता है और क्यों। अब यहां पर देखिए, पानी को बचाने के लिए क्या-क्या तरीके होंगे और क्यों, तो प्रत्येक बच्चा अपने मानसिक स्थिति के हिसाब से इस पर सोच विचार करेगा और अपने थिंकिंग के हिसाब से वह अलग अलग उत्तर देने की स्थिति में होगा, यानी एक से ज्यादा उत्तर संभव है यहाँ पर। दूसरा वाला प्रश्न जो था, आपके शहर में पानी कहाँ से आता है? अब मान लीजिए कि नगर निगम से पानी सप्लाई हो रहा है, तो कक्षा में अगर प्रत्येक बच्चे के लिए उत्तर कॉमन होगा, लेकिन पहला वाला जो विकल्प था जिसमें आपसे पूछा गया क्यों, तो क्यों का जवाब प्रत्येक बच्चा अपने मानसिक स्थिति के अनुसार, अपने सोच के अनुसार, अपने क्रिटिकल थिंकिंग के अनुसार अलग-अलग देगा। इस वजह से ये खुले सिरे वाला प्रश्न है, ऑप्शन नंबर एक इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, समालोचनात्मक चिंतन में प्रमाण की क्या भूमिका है? प्रमाण यानी कि एविडेंस की बात की जा रही है, तो एविडेंस की क्या भूमिका है क्रिटिकल थिंकिंग में? ठीक है, चलिए चौथे विकल्प से शुरुआत करते हैं। कहा जा रहा है कि व्यक्तिगत राय के पक्ष में प्रमाण की उपेक्षा की जानी चाहिए, यानी कि अगर कोई बंदा है जिसका इंडिविजुअल अपना कोई थिंकिंग है, उसका अपना कोई एक तरीके से पर्सनल ओपिनियन है, तो उसके पक्ष में प्रमाण की उपेक्षा कर देनी चाहिए। मतलब कि मैं मान लीजिए ये मान रहा हूं कि भारत में 50 राज्य है, ये मेरा पर्सनल ओपिनियन हो गया, और प्रमाण ये कहता है कि भारत में 50 राज्य नहीं है, तो क्या आप प्रमाण को इग्नोर कर देंगे? नहीं, यहां पर व्यक्तिगत राय इंपॉर्टेंट नहीं हो जाता है जहां पर एविडेंस की बात आ जाती है, जहां पर हमें साक्ष्य प्रस्तुत है वहां पर पर्सनल ओपिनियन का कोई खास मतलब नहीं रह जाता। अगर मैं जबरदस्ती अपना पर्सनल ओपिनियन थोपूं कि भारत में 50 राज्य हैं, तो क्या ये चीजें सही हैं? नहीं है, क्योंकि यहां पर प्रमाणिक तौर पर ये चीजें गलत हैं। ठीक है, तो ये चौथा विकल्प गलत हो गया। तीसरा देखिए, समालोचनात्मक चिंतन के लिए प्रमाण अप्रासंगिक होता है। तो यहां पर देखिए, समालोचनात्मक चिंतन का मतलब क्या हो गया? क्रिटिकल थिंकिंग की बात की जा रही है। तो क्रिटिकल थिंकिंग जो हम लोग किसी भी बारे में कुछ भी चीज सोच रहे हैं, तो किसी ना किसी पॉइंट पर वो बेस्ड तो जरूर होगा। जैसे मैं मान लीजिए ये सोच रहा हूं कि भारत में गरीबी को दूर करने के क्या-क्या उपाय हो सकते हैं, तो सबसे पहले हमारे पास आंकड़ा होना चाहिए कि हम भारत में कितने लोग गरीबी रेखा से नीचे हैं। और ये आंकड़े कैसे आपको मिलते हैं? ये आंकड़े, आंकड़े आपको मिल सकते हैं जो आर्थिक सर्वेक्षण होता है उसके माध्यम से, जो रिपोर्ट पब्लिश की जाती है उसके माध्यम से। यानी कि वो क्या है, वो प्रमाण हो गया। यहां पर आर्थिक सर्वेक्षण का जो रिपोर्ट है वो प्रमाण हो गया, एविडेंस हो गया। अब कहा यह जा रहा है कि समालोचनात्मक चिंतन यानी क्रिटिकल थिंकिंग इंडिविजुअल लेवल पर जो गरीबी को दूर करने के लिए मैं सोच रहा हूं उसमें प्रमाण अप्रासंगिक है। ये अप्रासंगिक यानी कि कहा यह जा रहा है कि वो इररेलिवेंट है। तो जब भी मैं कुछ भी नया सोचूंगा, क्रिटिकल थिंकिंग करूंगा, तो जाहिर सी बात है कुछ आधार तो होना चाहिए। और आधार कौन प्रोवाइड करेगा? वो प्रमाण प्रोवाइड करेगा, यानी कि एविडेंस जिसका साक्ष्य है। तो इसे अप्रासंगिक, इररेलिवेंट नहीं कह सकते, बल्कि उसके लिए वो प्रासंगिक होता है। तो ये उसका उल्टा बोल रहा है तो निगेटिव हो गया। दूसरा विकल्प देखिए, कहा जा रहा है कि प्रमाण जो है यानी एविडेंस को बिना विश्लेषण के स्वीकार किया जाना चाहिए। यानी कि इसका मतलब यह हो गया कि क्रिटिकल थिंकिंग का कोई भी महत्व ही नहीं रह गया। कहने का मतलब कि जो कुछ भी आपकी बुक में लिखा गया है, जो कुछ भी आपको टीचर के द्वारा बताया जा रहा है, आप एज it is उसको एक्सेप्ट कर लीजिए। तो फिर बच्चा एक तरीके से डेटा ट्रांसफर केवल हो रहा है। टीचर ने जो बता दिया बच्चे ने उसको एक्सेप्ट कर लिया, बच्चे ने उस पर क्रॉस क्वेश्चन पूछा ही नहीं, बच्चा अपने मानसिक क्षमता का प्रयोग ही नहीं कर रहा है उस चीजों को समझने के लिए, वो सिर्फ डेटा ट्रांसफर हो रहा है टीचर से बच्चों के बीच में। जबकि राष्ट्रीय शिक्षा नीति और एनसीएफ ये कहती है कि बच्चे अपने ज्ञान के निर्माण करता होते हैं, ना कि ज्ञान के प्राप्त करता। ज्ञान का निर्माण कैसे होगा? जब बच्चा खुद क्रिटिकल थिंकिंग करेगा, यानी प्रमाण भी अगर है, एविडेंस भी है, अगर साक्ष्य भी है, तो भी उसके लिए विश्लेषण करना बहुत जरूरी है ज्ञान के निर्माण करने के लिए। और ये विकल्प उसका उल्टा बोला जा रहा है, तो ये विकल्प हमारा उत्तर नहीं होगा। अब हमारे पास केवल एक ही विकल्प बचा, देखिए, प्रमाण का तार्किक और सुनियोजित रूप से मूल्यांकन किया जाना चाहिए। यानी कि अगर कोई एविडेंस भी है किसी भी बात का, तो भी उस पर क्रिटिकल थिंकिंग बच्चों के द्वारा किया जाना चाहिए, तभी बच्चे अपने ज्ञान का निर्माण कर पाएंगे। अन्यथा की कंडीशन में अगर वो कुछ एनालिसिस नहीं कर रहे हैं, कुछ उस पर रीजनिंग नहीं कर रहे हैं, कुछ तर्क नहीं कर रहे हैं, तो इसका मतलब ये हो गया कि बच्चे ज्ञान का निर्माण नहीं कर रहे हैं, बल्कि ज्ञान को एज इट इज रिसीव कर ले रहे हैं, जो कि टीचर के द्वारा या फिर किताब के द्वारा बताया जा रहा है। तो ऐसा जो ज्ञान होता है जो कि एज इट इज रिसीव किया गया है, वो बहुत लॉन्ग लास्टिंग नहीं होता है, यानी कि बहुत लॉन्ग लंबे समय तक वो नहीं रहता है, बल्कि बहुत जल्दी बच्चे उसको भूलने लगते हैं। और जो बच्चा खुद क्रिटिकल थिंकिंग करके रीजनिंग के माध्यम से या फिर एक तरीके से अपने क्रिटिकल थिंकिंग के माध्यम से जिन ज्ञान का निर्माण बच्चा स्वयं कर रहा है, वो बहुत लंबे समय तक बच्चे के लिए एक तरीके से उनके साथ रहता है। तो ऑप्शन नंबर एक यहाँ पर सबसे ज्यादा अप्रोप्रिएट है और यही इसका सटीक जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, समावेशी शिक्षा में क्या शामिल है? समावेशी शिक्षा किसे किसे बोलते हैं? एक ही कक्षा में शारीरिक रूप से अक्षम बालक, यानी कोई पैर से विकलांग है या फिर शरीर के किसी भी अंग से विकलांग है, चाहे वो मुख बधिर है या फिर दृष्टिबाधित है या फिर श्रवण बाधित है, और साथ ही साथ जो पढ़ने में अक्षमता होती है विभिन्न प्रकार की, इसके अलावा डिसलेक्सिया, डिस्कैलकुलिया, इस प्रकार की कोई भी अक्षमता है, बहुत प्रतिभाशाली बालक है या फिर बहुत कमजोर बालक है या फिर औसत बालक है, सबको एक ही कक्षा में एक ही छत के नीचे पढ़ाना, यानी सबको साथ लेकर के चलना ही समावेशी शिक्षा कहलाता है। तो हमसे ये पूछा जा रहा है समावेशी शिक्षा में क्या शामिल है। पहले विकल्प से शुरुआत करेंगे। कहा जा रहा है कि सभी शिक्षार्थियों के लिए मानक पाठ्यचर्या, जहां पर भी आपको मानक वर्ड दिख जाए हिंदी में और अंग्रेजी में जहां पर भी स्टैंडर्ड करिकुलम दिख जाए, वो हमेशा निगेटिव होगा। क्यों निगेटिव होगा, ध्यान से समझिएगा। समावेशी शिक्षा ये कहती है कि सभी बच्चे, चाहे वह शारीरिक अक्षमता से जूझ रहे हो या फिर शैक्षणिक अक्षमता से क्यों ना जूझ रहे हो, सबको एक साथ लेकर के चलना है। अब मान लीजिए मानक पाठ्यचर्या रखा जाए, मान लीजिए कि शारीरिक गतिविधि करानी है बच्चे को, तो उसमें पैर से विकलांग बालक है तो उसके लिए गतिविधि तो पॉसिबल है नहीं। अगर मानक पाठ्यचर्या रहता तो उसको भी जबरदस्ती कराते, जबकि वो प्रैक्टिकली उसके लिए पॉसिबल नहीं था। यानी कि बच्चों की जरूरतों के हिसाब से मानक पाठ्यचर्या में लचीलापन होना चाहिए, ताकि बच्चे, देखिए पाठ्यचर्या जो है वो बच्चे के लिए है, बच्चे पाठ्यचर्या के लिए नहीं है, बच्चे के हिसाब से पाठ्यचर्या डिसाइड होता है, ना कि पाठ्यचर्या के हिसाब से बच्चे पर थोपा जाता है। कहने का मतलब कि बच्चे की जो आवश्यकता है, जो जरूरत है, उसी के हिसाब से तो बच्चे को पढ़ाएँगे। मान लीजिए कोई दृष्टिबाधित बालक है, अब आप उसको पेपर पेंसिल से प-, से परीक्षा लेने की कोशिश करें तो क्या ये प्रैक्टिकल है? नहीं है, क्योंकि बच्चे की आवश्यकता पर आपने ध्यान ही नहीं दिया। उसकी आवश्यकता यह है कि या तो वो छू करके महसूस करेगा या फिर ब्रेल लिपि या फिर मौखिक तरीके से इंफॉर्मेशन को रिसीव करेगा। आपने पेपर पेंसिल जो कि वो बच्चा देख ही नहीं सकता तो कैसे रिसीव करेगा इंफॉर्मेशन को? मान लीजिए कोई श्रवण बाधित बच्चा है जो कि सुन नहीं सकता, अब मौखिक तरीके से आप कक्षा में पढ़ाए जा रहे हैं तो क्या वो बच्चा इंफॉर्मेशन को रिसीव कर रहा है? नहीं कर रहा है। यानी कि मानक पाठ्यचर्या हो ही नहीं सकता। प्रत्येक बच्चे की जरूरत अलग अलग है समावेशी कक्षा में, इसलिए मानक पाठ्यचर्या हमेशा निगेटिव ही होगा। दूसरा विकल्प देखिए, विद्यार्थियों का उनकी योग्यता के आधार पर पृथक्करण एवं वर्गीकरण। जहां पर भी किसी भी विकल्प में अलग करने की बात आ जाए, वर्गीकृत करने की बात आ जाए, वो हमेशा निगेटिव होता है। क्यों? क्योंकि समावेशी कक्षा में सबको साथ लेकर के चलना है। अब योग्यता के आधार पर कहने का मतलब कि कोई आ, कक्षा में ही तीन वर्ग बांट दिया जाए कि ए ग्रेड के बालक, बी ग्रेड के बालक और सी ग्रेड के बालक। जो बहुत टैलेंटेड है उनको ए में रखा जाए, जो बहुत कमजोर है उनको सी में रखा जाए। तो इससे क्या होता है कि जो सी ग्रेड वाला बालक है, जब आपको उसको कैटेगराइज करेंगे तो एक तो वो पढ़ने में वैसे ही उसका मन नहीं लग रहा था, अब जब आपने उसका कैटेगराइजेशन कर दिया तो उसके मन में एक निगेटिव फीलिंग आती है कि एक तो मैं पहले भी नहीं सीख पा रहा था, ऊपर से मेरी अलग करके कि हम लोग सब निम्न दर्जे के बालक हैं, हमको अलग किया जा रहा है। और जो बच्चे का फीलिंग होता है, जो इमोशन होता है, वो उसके संज्ञान को डायरेक्टली प्रभावित करता है। क्योंकि इस अलगाव की वजह से उसमें निगेटिव फीलिंग आ रही है, निगेटिव इमोशन आ रहा है, इसलिए उसके संज्ञान यानी सीखने की क्षमता को वो निगेटिव तौर पर प्रभावित करता है। इसलिए ये विकल्प हमेशा निगेटिव होगा। तीसरा देखिए, विशेष आवश्यकता वाले विद्यार्थियों को केवल व्यावसायिक शिक्षा का प्रावधान। केवल एकमात्र एक ही पूर्ण रूप से, संपूर्ण रूप से ये जितने भी वर्ड किसी भी विकल्प में दिख जाए वो हमेशा गलत ही होगा। कहा यह जा रहा है कि विशेष आवश्यकता यानी कि कोई दृष्टिबाधित बालक है तो उसके लिए विशेष आवश्यकता क्या है, ब्रेल लिपि। कोई श्रवण बाधित है तो उसके लिए विशेष आवश्यकता क्या है कि आप विजुअल क्लिप्स के माध्यम से पढ़ाएँ। इसके अलावा अन्य जैसे पैर से विकलांग है तो उसके लिए विशेष आवश्यकता क्या है कि आप उसको इस प्रकार की गतिविधि में शामिल ना करें जो कि मूवमेंट वाली हो। तो कहा यह जा रहा है कि ऐसे बालक जिनके लिए विशेष आवश्यकता की आवश्-, विशेष आवश्यकता वाले बालक हैं उनके लिए केवल व्यावसायिक शिक्षा का प्रावधान, तो यानी कि उनको केवल एक तरीके से कहा जा रहा है कि वोकेशनल एजुकेशन देने के लिए। तो ये विकल्प निगेटिव है क्योंकि वोकेशनल व्यावसायिक शिक्षा जो है वो केवल विशेष आवश्यकता वाले बालक के लिए नहीं है बल्कि सभी बालकों के लिए आवश्यक होता है, तो इसलिए ये विकल्प निगेटिव हो गया। वैसे भी आपको इतना सोचना नहीं है, जहां पर भी आपको केवल वर्ड दिख जाए वो हमेशा निगेटिव ही होता है। अब हमारे पास सोचने समझने के लिए कुछ बचा ही नहीं, एक ही विकल्प बचा जो कि सही होगा। एक बार कंफर्म कर लेते हैं।
व्यक्तिगत अंतरों की पहचान के परिणाम स्वरूप पाठ्यचर्या में लचीलापन। देखिए, पहले विकल्प में मैंने मानक पाठ्यचर्या वाले में आपको बताया था कि पाठ्यक्रम, पाठ्यचर्या कैसा होना चाहिए, लचीला होना चाहिए, यानी प्रत्येक बच्चे की जरूरत को ध्यान में रखेंगे और उसकी जरूरतों को पूरा करेंगे, यानी पाठ्यचर्या में आप बदलाव कर रहे हैं, और बदलाव का मतलब क्या हो गया, लचीलापन रहेगा तभी, फ्लेक्सिबल रहेगा तभी तो आप बदलाव कर पाएंगे। यानी जबरदस्ती कोई पैर से विकलांग बालक है तो उसको नॉर्मल बच्चे के साथ दौड़ थोड़ी करा देंगे, वहां पर पाठ्यचर्या को फ्लेक्सिबल बनाना होगा, करिकुलम को फ्लेक्सिबल बनाना होगा कि जो जैसी जिसकी जरूरत है। अब जैसे कोई बच्चा नहीं सुन सकता तो हम उसका मौखिक तरीके से वाइवा थोड़ी ले सकते हैं, हम उसको पेपर पेंसिल के माध्यम से उसका आकलन कर सकते हैं। कोई बच्चा जो देख नहीं सकता उसका हम लिख करके पेपर पेंसिल के माध्यम से थोड़ी परीक्षा लेंगे, हम उसका मौखिक तरीके से आकलन करेंगे। यानी जो जैसी जिसकी जरूरत होगी उसके हिसाब से पाठ्यचर्या करिकुलम में लचीलापन होना चाहिए, फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए। ऑप्शन नंबर चार बिल्कुल अप्रोप्रिएट है, यही इसका सटीक जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, निम्नलिखित कथनों को पढ़िए और सही विकल्प का चयन कीजिए। यहां पर देखिए एक स्टेटमेंट दिया गया और दूसरा रीजन दिया गया, और दोनों को पढ़ करके इन चारों विकल्पों में से कोई भी एक विकल्प को हमें चयनित करना है। पहले स्टेटमेंट को पढ़ लेते हैं। कहा जा रहा है कि बच्चों में संज्ञानात्मक विकास पर भाषा के प्रभाव पर जीन पियाजे और ले वाइगोत्स्की के दृष्टिकोण में भिन्नता है। ध्यान से समझिएगा, संज्ञानात्मक विकास क्या होता है। आपने किसी को भी आ, कई बार न्यूज में देखा होगा या फिर कभी भी आप किसी नेता को जब कुछ भी ज्ञापन देने जाते हैं तो आप कहते हैं कि मैं आपके संज्ञान में ये बात लाना चाहता हूं। संज्ञान में लाना का मतलब कि मैं आपको ये अवगत कराना चाहता हूं या फिर आपको ये जानकारी देना चाहता हूं। मतलब कि किसी भी नई सूचना के बारे में जानकारी होना ही संज्ञान कहलाता है। यानी संज्ञानात्मक विकास क्या हुआ, नई नई जानकारियों को प्राप्त करना ही संज्ञानात्मक विकास है। ठीक है, अब कहा यह जा रहा है कि संज्ञानात्मक विकास पर भाषा यानी लैंग्वेज का प्रभाव किस प्रकार से पड़ेगा, ये जीन पियाजे और ले वाइगोत्स्की अलग अलग भिन्न दृष्टिकोण रखते थे, यानी कि अलग अलग अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखते थे। तो ये बात तो बिल्कुल सही है, जीन पियाजे जहां ये मानते थे कि पहले विचार आता है उसके बाद भाषा क्लियर होती है, पहले विचार आता है उसके बाद भाषा क्लियर होती है। वहीं जो ले वाइगोत्स्की थे उनका ये मानना था कि पहले भाषा आती है उसके बाद विचार आता है। अब यहां पर विचार को आप संज्ञान से जोड़ सकते हैं, ध्यान से समझिएगा, विचार को संज्ञान से जोड़ सकते हैं। यानी ये जीन पियाजे मानते थे कि पहले विचार फिर भाषा, और ले वाइगोत्स्की ये मानते थे कि पहले भाषा फिर विचार। दोनों का एक एक एग्जाम्पल मैं देता हूं। जैसे मान लीजिए जीन पियाजे के हिसाब से मैं पहले एग्जाम्पल देता हूं कि उन्होंने एक वाक्य बोला कि वह एक जानवर है। अब देखिए ये वह एक जानवर है, इसमें ये जो वर्ड है जानवर, ये किस इंटेंशन से बोला गया है और किसको बोला गया है, इससे ये क्लियर होगा कि ये भाषा किसके लिए प्रयोग किया गया है। अब जैसे मान लीजिए कोई एक निर्दयी व्यक्ति है जो कि किसी बच्चे को बहुत निर्दयता से पीट रहा है, तो कई बार हम लोग उसके लिए भी, मनुष्य के लिए भी वर्ड यूज कर देते हैं कि तुम बिल्कुल जानवर की तरह व्यवहार कर रहे हो। यानी कि ये जानवर हो सकता है कि कोई व्यक्ति हो जो कि निर्दयता का परिचय दे रहा हो, इसलिए उसको जानवर वर्ड यूज किया गया है। और या तो ये हो सकता है कि वाकई में वह एक जानवर ही है, एक एनिमल ही है, एक पशु ही है। तो यहाँ पर ये बोलने वाले का विचार कैसा था उसके हिसाब से ये भाषा क्लियर होगी कि वह एक जानवर है, वाकई किसी जानवर के लिए प्रयोग किया गया या फिर व्यक्ति के लिए। तो ये किसका उदाहरण हो गया? ये जीन पियाजे का उदाहरण हो गया, यानी पहले विचार आएगा। अब किस विचार के अंतर्गत जानवर वर्ड का यूज किया गया, व्यक्ति के लिए या फिर जानवर के लिए, इससे पूरी भाषा क्लियर हो रही है। ये जीन पियाजे का उदाहरण है। अब चलिए ले वाइगोत्स्की के उदाहरण की बात करते हैं। ले वाइगोत्स्की क्या बोलते थे? पहले भाषा उसके बाद विचार। अब मान लीजिए ले वाइगोत्स्की का जो पूरा सिद्धांत है, सामाजिक सांस्कृतिक अंतःक्रिया का सिद्धांत, जिसमें उन्होंने ये बताया था कि बच्चे सामाजिक तौर पर और सांस्कृतिक तौर पर एक दूसरे से बातचीत करके, इंटरेक्शन करके, कम्युनिकेशन करके नई नई चीज़ों के बारे में सीखते हैं। अब जब भी मैं किसी से कम्युनिकेशन करने जाऊंगा तो मुझे क्या जरूरत है? भाषा की जरूरत है। यानी मेरे अंदर विचार कब आएगा? जब मैं भाषा का प्रयोग करूंगा और अगले बंदे से कुछ पूछूंगा, अगला बंदा कुछ मुझे जवाब देगा, तभी तो मेरे नए विचार मेरे अंदर आएंगे और मैं कुछ नई चीजों को सीख पाऊंगा। उन्होंने एक वर्ड का यूज किया था एम के ओ, यानी मोर नॉलेजेबल अदर, यानी कोई भी एक पर्सन जो मेरे से हम उम्र भी हो सकता है, मेरे से छोटा भी हो सकता है या फिर मेरे से उम्र में बड़ा भी हो सकता है, जो भी मेरे संज्ञान में वृद्धि करेगा बातचीत के दौरान, इंटरेक्शन के दौरान, वो मेरे लिए एमकेओ का काम करेगा। अब मेरे संज्ञान में वृद्धि कैसे हो रही है ले वाइगोत्स्की के सिद्धांत के अनुसार? वो हो रहा है एक दूसरे से इंटरेक्शन करने के माध्यम से, बातचीत करने के माध्यम से। यानी पहले भाषा आएगा, उसके बाद बच्चों में विचार आएगा, यानी कि संज्ञान आएगा। तो यही बात बोली गई है कि जो ले वाइगोत्स्की हैं और जो जीन पियाजे हैं, उनका अलग अलग मत था कि भाषा का प्रभाव संज्ञानात्मक विकास पर कैसे पड़ता है। तो ये तो बात बिल्कुल सही है। रीजन देखिए क्या बोला जा रहा है कि खोज अधिगम में शिक्षक अवसर प्रदान करता है और शिक्षार्थी स्वयं जानकारी प्राप्त करने के लिए उन्मुख होते हैं। तो ये तो बात बिल्कुल सही है। खोज अधिगम यानी बच्चा खुद से करके सीखेगा, खुद से करके सीखेगा यानी बच्चे को अवसर दिया जाएगा तभी तो वो सीखेगा। और अवसर कौन देगा? शिक्षक देगा। ज्यादा से ज्यादा उसको ऐसा सिचुएशन क्रिएट करके देगा ताकि बच्चे को खुद से करके सीखने का मौका मिले। यानी ये भी बात बिल्कुल सही है। यानी ए और आर दोनों सही है, लेकिन दोनों का आपस में कोई रिलेशन नहीं है, क्योंकि यहां पर संज्ञान और भाषा की बात की गई है और यहां पर अवसर देने की बात की गई है। तो दोनों तो अपने जगह पर सही है, लेकिन दोनों का कोई रिलेशन नहीं है। इसलिए देखिए ऑप्शन नंबर टू, ए और आर दोनों सही है, परंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं करता है, ये इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर टू सही जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा समूह उन विशेषताओं का सही ढंग से उल्लेख करता है जो प्रतिभाशाली विद्यार्थियों और कक्षा में अन्य विद्यार्थियों के बीच आमतौर पर भिन्न होते हैं। देखिए प्रतिभाशाली बालक नॉर्मल बच्चे से कैसे भिन्न हो सकते हैं, उनकी क्या-क्या प्रॉपर्टीज होती है, उसके बारे में हमसे पूछा जा रहा है। पहला दिया गया है समझ की अग्रवर्ती गहनता, यानी कि एडवांस्ड और डेप्थ ऑफ अंडरस्टैंडिंग, यानी कि वो बहुत गहनता से चीजों को समझते हैं, बहुत डीपली समझते हैं। तो ये तो बात बिल्कुल सही है।
दूसरा देखिए, सीखने की तेज गति यानी कि फास्ट पेस ऑफ लर्निंग, यानी कि वो बहुत तेज गति से सीखते हैं, तो ये भी बात बिल्कुल सही है, तेज गति से सीख रहा है तभी तो नॉर्मल बच्चों से अलग है। तीसरा देखिए, समझ के लिए दूसरों पर अधिक निर्भरता, जब वो खुद से समझ पा रहा है तो दूसरों पर निर्भर थोड़ी रहेगा। अगर दूसरों पर निर्भर रहता, बहुत ज्यादा टीचर पर डिपेंडेंट रहता, तो प्रतिभाशाली कहाँ होता, वो तो नॉर्मल बालक हो जाता। तो ये तीसरा वाला गलत हो गया। चौथा देखिए, शारीरिक विकास की तेज गति। अब यहां पर प्रतिभाशाली बालक के लिए ये जरूरी नहीं है कि उसका शारीरिक विकास भी बहुत तेज हो, ठीक है, ये जरूरी नहीं है, इसलिए ये विकल्प निगेटिव हो गया, यानी ए और बी इसका सही जवाब है। चौथे विकल्प में देखिए ए और बी, ऑप्शन नंबर चार बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, श्रवण बाधिता के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। चौथे विकल्प से शुरुआत करेंगे। कहा जा रहा है कि श्रवण बाधिता हमेशा कान की किसी शारीरिक समस्या के कारण होती है। जो भी विकल्प ऐसे शब्दों से मिलकर के बना हो जिसमें केवल, एकमात्र, एक ही, पूर्ण रूप से, संपूर्ण रूप से, हमेशा, ऐसे वर्ड किसी भी विकल्प में दिख जाए वो हमेशा गलत होगा। क्यों गलत होगा? देखिए, हमेशा कहने का मतलब कि केवल एक ही कारण होता है श्रवण बाधिता का, वो शारीरिक समस्या को बताया जा रहा है, जबकि ऐसा नहीं है, और भी अनेक कारण हो सकते हैं। हमेशा शब्द आ गया यानी कि केवल एक ही कारण है जिसको विकल्प में व्याख्यात किया गया, जबकि विकल्प गलत है। क्यों? क्योंकि श्रवण बाधिता यानी सुनने में अक्षमता जो है वो केवल शारीरिक समस्या के कारण नहीं हो सकती है, अन्य भी कारण है। हमेशा कहने का मतलब कि केवल शारीरिक समस्या को बताया जा रहा है, इस वजह से ये गलत हो गया। तीसरा देखिए, बच्चे के पास तेज आवाजें करके बच्चे की सुनने की अक्षमता यानी श्रवण बाधिता का विश्वसनीय तौर पर परीक्षण किया जा सकता है। देखिए, यहां पर अगर केवल परीक्षण की बात होती, अगर विश्वसनीय शब्द नहीं जोड़ा गया रहता तब यह विकल्प सही रहता, लेकिन विश्वसनीय तौर पर आप इस केवल तेज आवाज करके नहीं सुन, जांच परख सकते। अगर ऐसा होता तो जैसे आ, कान नाक आ, के जो डॉक्टर होते हैं, गले कान नाक के डॉक्टर, तो फिर उनकी जरूरत नहीं पड़ती, आप तेज आवाज करके केवल देख लेते कि क्या समस्या है। यहां पर प्रॉब्लम कान के किस पार्ट में है जिसकी वजह से उसका कंपन उत्पन्न नहीं हो पा रहा है, जिसकी वजह से बच्चा सुनने में अक्षम है, इसके बहुत ज्यादा एक तरीके से डीपली अध्ययन करना पड़ता है मेडिकल फील्ड में, और उसी के माध्यम से विश्वसनीय तौर पर बताया जा सकता है कि बच्चा श्रवण बाधित है या नहीं। केवल तेज आवाज से इसको विश्वसनीय तौर पर नहीं बताया जा सकता, ठीक है। दूसरा विकल्प दिया गया है, सभी श्रवण बाधिता वाले बच्चे को संवाद करने के लिए सांकेतिक भाषा साइन लैंग्वेज का उपयोग करने की आवश्यकता होती है। कहा जा रहा है कि जो सुन नहीं सकते वो सभी साइन लैंग्वेज का इस्तेमाल करते हैं। देखिए, साइन लैंग्वेज का इस्तेमाल उनके लिए होता है जो कि मुख बधिर होते हैं, यानी कि जो ना तो बोल सकते हैं और ना ही सुन सकते हैं। अब कोई श्रवण बाधित जो बच्चा है वो संवाद करने के लिए भले सुन नहीं पा रहा है, लेकिन अगर आ, कोई लिख करके दे तो वो उसको बोल करके एक्सप्लेन कर सकता है, तो फिर वो सांकेतिक भाषा का प्रयोग क्यों करेगा। यहां पर क्या बोला गया है, देखिए, श्रवण बाधिता वाले बालक का संवाद करने के लिए सांकेतिक भाषा का उपयोग करने की आवश्यकता होती है, तो ये विकल्प गलत है, क्योंकि यहां पर सभी श्रवण बाधित की बात की गई है, सभी के लिए साइन लैंग्वेज जरूरी नहीं है। जो बच्चा अगर कहीं पर लिखा हुआ कुछ प्रश्न देख रहा है और उसको बोलने के लिए बोला गया तो जाहिर सी बात है वो बोलने में तो सक्षम है, तो वो बोल करके अपने आप को एक्सप्रेस कर सकता है। अब हमारे पास केवल एक ही विकल्प बचा। पहला विकल्प देखिए, श्रवण बाधिता बच्चे के प्रभावी ढंग से संवाद करने की क्षमता को प्रभावित करती है। ये बात बिल्कुल सही है। श्रवण बाधिता यानी ऐसे बालक जो कि सुनने में अक्षम है वो प्रभावी ढंग से संवाद नहीं कर सकते। देखिए यहां पर प्रभावी ढंग से संवाद करने का मतलब कि दो बंदे हैं, एक बंदा बोल रहा है और उसको सुन करके दूसरा बंदा जवाब दे रहा है, इसको बोलते हैं प्रभावी ढंग से। ऐसा बंदा जो कि श्रवण बाधित है वो संवाद तो कर सकता है, लेकिन वो सुन नहीं पाएगा तो लिख करके आप उसको देंगे तो वो बोल करके एक्सप्लेन कर लेगा, लेकिन ये प्रभावी संवाद तो हुआ नहीं। क्यों? क्योंकि अगर मौखिक कम्युनिकेशन हो रहा है तो जरूरी यह है कि जो रिसीवर है और जो सेंडर है दोनों मौखिक तरीके से प्रभावशाली ढंग से बात करें। लेकिन यहां पर जो श्रवण बाधित बालक है अगर वो सुनेगा नहीं तो फिर उसको जवाब नहीं दे पाएगा, यानी उसके लिए जरूरी क्या है, उसके लिए लिख करके दिया जाए प्रश्न को, उसके बाद से वो बोल करके एक्सप्लेन कर पाएगा। तो एक बंदा लिख करके प्रश्न पूछ रहा है और दूसरा बोल करके दे रहा है, यानी कि रिटर्न और मौखिक यानी रिटर्न और ओरल कम्युनिकेशन मिक्स हो गया, इसलिए प्रभावी कम्युनिकेशन नहीं माना जाएगा। क्योंकि अगर ओरल कम्युनिकेशन करके प्रश्न पूछा गया तो ओरल कम्युनिकेशन के माध्यम से ही उत्तर आना चाहिए, लेकिन अगर ओरल तरीके से प्रश्न पूछा जाएगा श्रवण बाधित से तो चूंकि वो सुन तो पाएगा नहीं, अगर आप उसको लिख करके देंगे तब जाकर के वो बोल करके उसको एक्सप्लेन कर पाएगा। इसलिए ये प्रभावी ढंग से संवाद करने की क्षमता को प्रभावित करता है। ऑप्शन नंबर एक इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, समावेशन के संदर्भ में पाठ्यचर्या सीखने की अपेक्षाएं डैश में समान है जबकि डैश में वे भिन्न है। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है और आपके माइंड को बिल्कुल खोल करके रख देगा ये प्रश्न। ध्यान से समझिएगा क्या बोला जा रहा है समावेशन के संदर्भ में। सबसे पहले तो आप समावेशन जान ही चुके हैं कि समावेशन क्या होता है। एक ही कक्षा में शारीरिक अक्षमता से जूझ रहे बालक, अधिगम अक्षमता से जूझ रहे बालक, नॉर्मल औसत से नीचे और औसत से बहुत ऊपर यानी प्रतिभाशाली बालक सभी एक ही कक्षा में जब पढ़ते हैं तो उस कक्षा को समावेशी कक्षा बोला जाता है। कहा यह जा रहा है कि पाठ्यचर्या सीखने की अपेक्षा, अपेक्षा यानी ये बच्चे से एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि कक्षा में अगर 30 बच्चे हैं तो सभी बच्चे पाठ्यचर्या को सीखें। क्या कहा जा रहा है, किस मामले में समान है और किस मामले में भिन्न है। अब ध्यान से समझिएगा, अगर कक्षा में 30 बच्चे हैं तो तीसों बच्चों से यह एक्सपेक्ट किया जाएगा कि वह नया इंफॉर्मेशन को सही प्रकार से समझें। अब नया इंफॉर्मेशन बच्चा समझता कैसे है? जीन पियाजे ने इसके बारे में बहुत अच्छे तरीके से व्याख्या किया है। देखिए, अगर बच्चे को कोई इंफॉर्मेशन पहले से पता है तो उन्होंने बताया था कि बच्चे के माइंड में अलग अलग फोल्डर बने होते हैं। जिस प्रकार से आपके मोबाइल में अलग अलग फाइल को हैंडल करने के लिए अलग अलग फोल्डर बने हुए हैं, जैसे जेपीजी का फॉर्मेट अलग है, इसके अलावा अगर आप पीडीएफ फाइल आपके मोबाइल में है तो उसका फोल्डर अलग बन जाता है। इसके अलावा अगर आप कोई एक्सेल फाइल रखना चाहते हैं तो उसका फोल्डर अलग बन जाता है, क्योंकि सबका एक्सटेंशन अलग है। ये फाइल पहचाने कैसे कैसे जाते हैं? अपने एक्सटेंशन से। एक्सटेंशन क्या होता है? जो भी फाइल का नाम आप रखेंगे उसके बाद का जो डॉट करके आएगा, जैसे पीडीएफ फाइल है तो डॉट पीडीएफ आ जाएगा, अगर एक्सेल का फाइल है तो डॉट एक्स एल एस आ जाता है। अगर आप वर्ड का फाइल रखेंगे तो डॉट के बाद वर्ड आ जाएगा। इसी प्रकार से अगर आप जेपीजी फाइल रखेंगे तो डॉट के बाद जेपीजी आ जाएगा। यानी ये फोल्डर कैसे पहचाने जा रहे हैं? अपने एक्सटेंशन के हिसाब से। इसी प्रकार से जीन पियाजे ने बताया कि बच्चे के माइंड में जो भी इंफॉर्मेशन वो देख रहा है उसका एक अलग फोल्डर बन जाता है, इमेज बन जाता है, और उसे उन्होंने स्कीमा का नाम दिया था। अब बच्चे, जैसे मान लीजिए पहले दिन किसी बच्चे ने एक उड़ती हुई चीज को देखा, उसने पिता से पूछा कि पापा ये क्या है, तो उसके पिता ने बताया कि बेटा ये चिड़िया है। अब बच्चे ने अपने माइंड में एक इमेज बना लिया कि हर वो चीज जो उड़ती है वो चिड़िया होती है। अगले दिन फिर वो पापा के साथ घूमने गया और इस बार उसने एक उड़ती हुई चीज देखी बहुत बड़ी सी। इस बार उसने कहा कि पापा वो देखिए चिड़िया जा रही है। इस बार उसके पिता ने कहा कि बेटा ये चिड़िया नहीं है, ये हवाई जहाज है। अब उस बच्चे के मन में एक उथल पुथल महसूस हुई कि पहले दिन जब मैंने देखा कि उड़ती हुई चीज चिड़िया थी और आज मैं देख रहा हूं कि उड़ती हुई चीज चिड़िया नहीं बल्कि हवाई जहाज है। तो अब बच्चे इंफॉर्मेशन को कैसे सेव करेंगे? पुराना जो इंफॉर्मेशन था उसमें बदलाव करना पड़ेगा। क्या बदलाव करना पड़ेगा? पहले दिन बच्चे ने यह सोच रखा था कि हर वो चीज जो उड़ती है आसमान में वो चिड़िया होती है, लेकिन दूसरे दिन जब उसको ज्ञान प्राप्त हुआ कि हर उड़ने वाली चीज चिड़िया नहीं होती है बल्कि हो सकता है वो पतंग हो, हो सकता है वो हवाई जहाज हो, तब बच्चे को पुराने इंफॉर्मेशन में चेंज करना पड़ा और तब जाकर के नया इंफॉर्मेशन सेव किया। यानी पुराने इंफॉर्मेशन में बदलाव करना ही पड़ेगा, तब जाकर के बच्चा कुछ नया सीखेगा, क्योंकि प्रत्येक कॉन्सेप्ट के बारे में बच्चे अपना माइंडसेट बना लेते हैं और उन माइंडसेट को बदलते हुए वो नई चीजों को सीखते हैं। इसी को उन्होंने क्या बोला था? इसी को उन्होंने एकोमोडेशन बोला था और इसी को हिंदी में समायोजन बोला जाता है। यानी कि समायोजन तो सबके लिए समान है ना। समायोजन सबके लिए समान कैसे है? ध्यान से समझिएगा। बच्चा चाहे वो पैर से विकलांग है या फिर आ, देख नहीं सकता है, श्रवण बाधित है, या फिर बहुत प्रतिभाशाली है या फिर बहुत कमजोर है, यानी कि कक्षा समावेशन है, समावेशी कक्षा हो गया, यानी कि इंक्लूजन की बात की जा रही है जिसमें अलग अलग अधिगम अक्षमता या फिर शारीरिक अक्षमता से जूझ रहे बालक हैं। लेकिन सबके लिए जरूरी क्या है? सबसे उम्मीद ये की जाती है कि वो पाठ्यचर्या को सीखें। सबसे उम्मीद की जाती है कि वो पाठ्यचर्या को सीखे, और पाठ्यचर्या को सीखने का तरीका क्या है कि वो जो बच्चा पुराना अपना कॉन्सेप्ट बनाया हुआ है उसमें कुछ परिवर्तन करेगा तब जाकर के नया चीज सीखेगा। इसी को बोला जाता है समायोजन। यानी समायोजन तो सबके लिए समान है क्योंकि एक ही माध्यम से सभी सीखेंगे, एक ही माध्यम से सभी सीखेंगे, कहने का मतलब कि अपने पुराने अवधारणा को तोड़ेंगे और उसमें नए इंफॉर्मेशन को जोड़ेंगे, इसको समायोजन कहा जाता है। लेकिन ध्यान से पढ़िएगा, जबकि किसमें वो भिन्न है। अब देखिए, समायोजन तो सबके लिए जरूरी है, यानी अपने पुराने स्कीमा को परिवर्तित करके नया स्कीमा जोड़ते चला जाएगा और नई नई इंफॉर्मेशन को प्राप्त करेगा, तो ये समायोजन हो जाएगा। पहले वाले में ये तो कंफर्म हो गया। दूसरे वाले में देखिए क्या भरा जाएगा। दूसरे वाले में अब देखिए, मान लीजिए जैसा एक श्रवण बाधित बालक है, तो उसको अगर मैं बोल करके पढ़ाऊं तो क्या वो इंफॉर्मेशन को प्राप्त कर पाएगा? नहीं कर पाएगा। अगर कोई दृष्टिबाधित बालक है, अगर मैं उसको लिख करके बताऊं तो क्या वो देख करके समझ पाएगा? नहीं समझ पाएगा। यानी कि जो मैं बच्चों को पढ़ाने की कोशिश कर रहा हूं, जो सिखाने की कोशिश कर रहा हूं, उस सिखाने के तरीके में मुझे संशोधन करना पड़ेगा प्रत्येक बच्चे की जरूरत के हिसाब से, क्योंकि समावेशी कक्षा है। इसलिए जो बच्चे सीख रहे हैं, सीखने की अपेक्षा तो सबके लिए एक समान होगी, क्योंकि समायोजन सबको करना पड़ेगा। अपने पुराने स्कीमा को परिवर्तित करके नए स्कीमा को जोड़ना पड़ेगा, तभी बच्चा कुछ नया सीख सकता है। अब मान लीजिए कि जो श्रवण बाधित है, जो सुन नहीं सकता, जब वो सुन नहीं सकता तो मैं या तो उसको लिख करके बताऊंगा या तो कुछ विजुअल क्लिप्स बताऊंगा। अब पुराने उसके माइंड में जो स्कीमा बना होगा वो उस स्कीमा को परिवर्तित करके नए इंफॉर्मेशन को प्राप्त कर लिया, यानी समायोजन हो गया। लेकिन जैसे मैंने उसको लिख करके बताया, विजुअल क्लिप्स के माध्यम से बताया, दिखा करके, क्या मैं दृष्टिबाधित को बता सकता हूं? नहीं बता सकता हूं। यानी मुझे संशोधन करना होगा कि प्रत्येक बच्चे की जरूरत के हिसाब से हमें उसमें संशोधन करना होगा, तभी बच्चे सीख पाएंगे। इसलिए ऑप्शन नंबर चार समायोजन और संशोधन इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूं आपको बेहतर ढंग से समझ में आया होगा। अगला प्रश्न पूछा गया है कि संरचनावादी सिद्धांतकारों के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है। ध्यान दीजिएगा, प्रश्न निगेटिव सेंस में पूछा गया तो निगेटिव वाला विकल्प ही हमारा उत्तर होगा। पहले विकल्प से शुरुआत करते हैं। कहा जा रहा है कि ज्ञान जो है वो व्यक्तिपरक है। व्यक्तिपरक यानी कि सब्जेक्टिव। सब्जेक्टिव कहने का मतलब कि ज्ञान जो है वो व्यक्ति पर निर्भर करेगा कि वह कितना सीख पा रहा है अथवा नहीं सीख पा रहा है। जैसे मान लीजिए कक्षा में तीस बच्चे हैं तो तीसों बच्चों को एक ही टीचर पढ़ाता है, लेकिन आप देखेंगे कि कोई उसी में टॉप कर जा रहा है और कोई फेल कर जा रहा है। यानी कि सबके समझने की क्षमता, सबके व्यक्तिगत विभिन्नता के अनुसार प्रत्येक बच्चा नॉलेज को एक्वायर करता है। इसीलिए तो इसे सब्जेक्टिव बोला गया, यानी व्यक्तिपरक, यानी कि प्रत्येक बच्चे के लिए ज्ञान अलग अलग हो सकता है। तो ये तो बात बिल्कुल पॉजिटिव है, हमारा उत्तर नहीं होगा क्योंकि हमसे निगेटिव वाला पूछा गया था। दूसरा देखिए, शिक्षार्थी अपने सामाजिक और सांस्कृतिक संदर्भ में ज्ञान की रचना करते हैं। लेव वाइगोत्स्की जो कि रचनावाद से जुड़े हुए हैं, उनका यही मानना था कि बच्चे जो है सामाजिक तौर पर और सांस्कृतिक तौर पर एक दूसरे से इंटरेक्शन करके, अंतःक्रिया करके अपने ज्ञान का निर्माण करते हैं। तो ये तो बात बिल्कुल सही है लेव वाइगोत्स्की के अनुसार, पॉजिटिव हो गया, लेकिन प्रश्न हमसे निगेटिव सेंस में पूछा गया तो ये भी हमारा उत्तर नहीं होगा। चौथा विकल्प देखिए, ज्ञान बहुलवादी और बहुविध है, यानी कि अलग-अलग तरीकों से ज्ञान को प्राप्त किया जा सकता है। तो ये तो बात बिल्कुल सही है, चूंकि पॉजिटिव है हमारा उत्तर नहीं होगा क्योंकि हमसे निगेटिव वाला पूछा गया था। अब हमारे पास केवल एक ही विकल्प बचा, देखिए ऑप्शन नंबर तीन, प्रभावी अधिगम सुनिश्चित करने के लिए शिक्षार्थी को बाहरी रूप से प्रेरित करने की आवश्यकता है। ये विकल्प निगेटिव है और चूँकि निगेटिव वाला ये हमसे पूछा गया था, इसलिए ऑप्शन नंबर तीन बिल्कुल सटीक जवाब हो जाएगा। अब इसका कहने का मतलब क्या हुआ, तीसरे विकल्प को एक बार ध्यान से समझिए। कहा जा रहा है कि प्रभावी अधिगम सुनिश्चित करने के लिए शिक्षार्थियों को बाहरी रूप से प्रेरित करने की आवश्यकता है, यानी बच्चे को एक्सटर्नल मोटिवेट करने की बात की जा रही है। देखिए, एक्सटर्नल मोटिवेशन जो होता है ना, वो बहुत शॉर्ट पीरियड के लिए होता है। जैसे कि मान लीजिए आपकी कक्षा में कोई बालक है और वो होमवर्क करके नहीं आता है, लेकिन अगले दिन टीचर ने बोला कि अगर कोई होमवर्क करके नहीं आएगा तो मैं उसकी पिटाई करूँगा। तो वो बच्चा जो होमवर्क करने के लिए इंटरनली मोटिवेटेड नहीं था, वो पिटाई के डर से होमवर्क करके आया। तो क्या वो चीजों को सीख रहा है? नहीं, वो सिर्फ मार खाने से बचने के लिए अपने होमवर्क को कंप्लीट किया था। वो नया सीखने के लिए नहीं किया था, बल्कि टीचर से पिटाई से बचने के लिए होमवर्क किया था। यानी कि यहाँ पर उसने होमवर्क क्यों किया? टीचर से बचने के लिए, यानी कि बाहरी रूप से वो प्रेरित था होमवर्क करने के लिए, यानी वो कुछ नया नहीं सीख रहा है, वो सिर्फ ऊपरी मन से कर रहा है। और जब तक आप किसी चीज को नहीं सीख सकते, जब तक कि आप इंटरनली मोटिवेटेड नहीं होते हैं, इसलिए बाहरी रूप से प्रेरित होना वो आवश्यक नहीं है। आवश्यक क्या है कि बच्चा इंटरनली मोटिवेटेड हो। आपने तत्परता का सिद्धांत पढ़ा होगा थॉर्नडाइक का, इसमें उन्होंने यही बताया था कि बच्चे जब खुद सीखने के लिए तत्पर होंगे तभी उनका ज्ञान जो है, उनका जो एक तरीके से अधिगम जो है वो स्थायी हो सकता है, प्रभावी हो सकता है। तो चूँकि यहाँ पर इंटरनल को से ज्यादा एक्सटर्नल को महत्व दिया जा रहा है, इसलिए निगेटिव हो गया, और निगेटिव वाला ही हमसे पूछा गया था। ऑप्शन नंबर तीन बिल्कुल सटीक जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा आंतरिक अभिप्रेरणा का उदाहरण है? देखिए, कोई भी ऐसा विकल्प जो कि बच्चा स्वयं से करने के लिए इच्छित हो, कोई भी काम जब बच्चा खुद से करने के लिए इच्छा रखता है किसी भी बाहरी दबाव के बिना, किसी भी बाहरी इनाम के बिना, तो वहाँ पर इंटरनल मोटिवेशन होता है, यानी कि इंट्रिंसिक मोटिवेशन होता है या फिर आंतरिक अभिप्रेरणा होता है। ठीक है, यही हमें केवल ढूंढना है चारों विकल्पों में कि कौन सा ऐसा विकल्प है जिसमें बच्चा खुद से अपनी इच्छा से काम कर रहा है। चौथे विकल्प से शुरुआत करते हैं। कहा जा रहा है कि पुरस्कार राशि के लिए एक प्रतियोगिता में भाग लेना। अब बच्चा अपनी मर्जी से नहीं कर रहा है, वो पुरस्कार की लालच में कर रहा है, यानी कोई ना कोई उसको बाहरी तौर पर मोटिवेट कर रही है, तो ये इंटरनल नहीं हुआ बल्कि एक्सटर्नल हो गया। तीसरा देखिए, डांट से बचने के लिए। अब डांट से बचने के लिए पढ़ाई करना, वो खुद से पढ़ाई नहीं कर रहा है बल्कि डांट, अब यहां पर डांट जो है वह उसके लिए डर का काम कर रही है और उसी डर की वजह से वो पढ़ाई कर रहा है, यानी यहां पर डांट जो है वो कैसा है, वो एक्सटर्नल मोटिवेशन है, बाहरी अभिप्रेरणा है, तो ये भी हमारा उत्तर नहीं होगा। पहला विकल्प देखिए, शिक्षक को प्रभावित करने के लिए परियोजना को पूरा करना। अब यहाँ पर बच्चा जो है कुछ नया सीखने के लिए नहीं कर रहा है, बल्कि वह टीचर उसकी शाबाशी दे, उसको उसको तारीफ करे, इस वजह से टीचर को टीचर को एक तरीके से इंप्रेस करने के लिए बच्चा कर रहा है, ना कि खुद सीखने के लिए। तो ये भी टीचर को इंप्रेस करने की कोशिश कर रहा है, यानी ये बाहर ही हो गया, हमारा उत्तर नहीं होगा। अब हमारे पास केवल एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर टू देखिए, व्यक्तिगत आनंद, व्यक्तिगत आनंद के लिए एक वाद्य यंत्र बजाना। अब यहाँ पर व्यक्तिगत आनंद क्या हो गया, बच्चे को आनंद आ रहा है। जब भी किसी काम में बच्चा आनंद लेता है तो वह उस काम को खुद करने के लिए प्रेरित होता है, और खुद करने के लिए प्रेरित होना यानी तत्परता का सिद्धांत, यानी बच्चा खुद इंटरनली मोटिवेटेड है। और यही हमसे प्रश्न में पूछा गया था। ऑप्शन नंबर टू यहां पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न में एक स्टेटमेंट दिया गया है और दूसरा रीजन दिया गया है, और दोनों को पढ़ करके चारों विकल्पों में से हमें सही विकल्प का चयन कर लेना है। पहले स्टेटमेंट को पढ़ते हैं, क्या कहा जा रहा है देखिए, शिक्षकों को विद्यार्थियों में विशेष जातीय समूहों के बारे में रूढ़िवादिता को तोड़ने के लिए कड़ी मेहनत करनी चाहिए। रूढ़िवादिता क्या होता है? बिना सत्य को जाने, बिना सत्य को जाने पुरानी धारणाओं को एक्सेप्ट कर लेना और उसी के अनुरूप कार्य करना, यही रूढ़िवादिता है। जैसे ये माना जाता है कि महिलाएं हैं तो वो फ्रॉक ही पहनेगी, जब बच्चे का जन्म होता है तो बच, बचपन से ही हम लोग उसमें लिंग के आधार पर रूढ़िवादी विचार को एक्सेप्ट करने लगते हैं कि बच्ची का जन्म हुआ तो उसको फ्रॉक हम लोग ला करके दे रहे हैं, बच्ची का जन्म हुआ तो उसके लिए हम लोग गुड़िया ला करके दे रहे हैं। क्यों महिलाएं फाइटर प्लेन नहीं उड़ाती हैं? उनके लिए भी तो हम बस प्लेन और इस प्रकार के खिलौने ला सकते हैं। लेकिन उनके माइंड में समाज के द्वारा बचपन से ये भरा जाता है कि लिंग के आधार पर तुम महिला हो और तुम पुरुष हो, इसी को बोलते हैं रूढ़िवादिता। अब ये रूढ़िवादी विचार जो है वो किसी भी चीज को लेकर के हो सकता है, लिंग को लेकर के हो सकता है या फिर किसी कॉन्सेप्ट को लेकर के हो सकता है। तो वहीं हमसे बोला जा रहा है कि विशेष जातीय समूह यानी जाति के आधार पर जो रूढ़िवादिता है इसको तोड़ने के लिए कड़ी मेहनत करनी चाहिए। ये तो बात बिल्कुल सही है। जब आप बच्चों को इस प्रकार की अवधारणाओं से दूर रखेंगे तभी बच्चे क्रिटिकली सोच पाएंगे। जैसे कि अगर बच्चे के माइंड में बचपन से ये भरा जाएगा कि लड़कियां हैं तो वो घर का चूल्हा चौका संभाल लेंगी, घर का आ, काम करेंगी और पुरुष हैं तो बाहर जाकर के आजीविका जुटाएंगे, तो बड़ा होकर के भी बच्चा उसी प्रकार से व्यवहार करेगा और समाज में उसी प्रकार से योगदान देगा। लेकिन जब उसकी इस अवधारणाओं को तोड़ने के लिए शिक्षक उसको ऐसे उदाहरण प्रस्तुत करेगा कि महिलाएं जो है वो आज ट्रेन के ड्राइवर का भी काम कर रही हैं, फाइटर प्लेन भी उड़ा रही हैं, आर्मी में भी जा रही हैं, इस प्रकार के जब उदाहरण उसको प्रस्तुत किया जाएगा तब उसके मन में जो पहले से अवधारणा बनी हुई है कि महिलाएं सिर्फ घर में रह करके घर का काम करेंगी, वो अवधारणा उसका टूटेगा और कहीं ना कहीं वो जो लिंग के प्रति उसका भेदभाव था या फिर जाति समूह के प्रति जो उसका भेदभाव था वो खत्म होगा। तो ये तो बात बिल्कुल पॉजिटिव है, हमारा उत्तर होगा। दूसरा देखिए क्या कहा जा रहा है कि शिक्षा का एक प्रमुख उद्देश्य विद्यार्थियों को समालोचनात्मक आत्मचिंतन करने के लिए प्रोत्साहित करना है। यह भी बात बिल्कुल सही है। समालोचनात्मक आत्मचिंतन कहने का मतलब क्या होगा कि अपने अंदर देखिए सेल्फ रिफ्लेक्शन, अपने स्वयं के बारे में क्या गुण और दोष हैं उसके बारे में जांच परख करना, यह भी शिक्षा का प्रमुख उद्देश्य है। आपने शिक्षा की कई परिभाषाएं पढ़ी होंगी जिसमें अपने अंदर के ज्ञान को बाहर निकालने की बात की जाती है, यानी सब कुछ हमारे अंदर ही है, हमें अपने को पहचानने की आवश्यकता है और अपने के गुण दोषों को पहचानने की आवश्यकता है, इसी को समालोचनात्मक आत्मचिंतन बोलते हैं। तो ये तो बात बिल्कुल सही है शिक्षा के उद्देश्य के तौर पर, यानी दोनों विकल्प इसके सही हैं और जो आर है वो सही व्याख्या करता है ए की। क्यों सही व्याख्या करता है? क्योंकि हमें क्रिटिकल थिंकिंग करने के लिए जरूरी यह है कि रूढ़िवादी विचारों को तोड़ा जाए, ठीक है, इसलिए ए और आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या करता है। ऑप्शन नंबर चार इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से समझिएगा। पूछा जा रहा है कि महारत लक्ष्य और प्रदर्शन लक्ष्य में क्या अंतर है, यानी कि मास्टरी गोल और परफॉर्मेंस गोल में डिफरेंस हमसे पूछा जा रहा है। किसी भी चीज में महारत आप कब हासिल करते हैं? जब आपकी खुद की इच्छा होती है उस चीजों को डीपली समझने के लिए। जैसे कि ध्यान से समझिए, दो बच्चे हैं, एक बच्चा पढ़ने लिखने में बहुत उसकी इच्छा है और वो खुद से चीज़ों को सीखने के लिए तत्पर है। तो जब बच्चा खुद से तत्पर है चीज़ों को सीखने के लिए तो वो क्या करता है कि वो उस चीज़ों को डीपली समझता है। लेकिन दूसरा बच्चा है वो केवल इस डर से कि कहीं मैं फेल ना हो जाऊं, इस वजह से वो पढ़ाई कर रहा है, तो वहां पर उसे प्रदर्शन लक्ष्य बोलेंगे। और जब बच्चा खुद से इंटरेस्ट ले रहा है और डीपली समझने की कोशिश कर रहा है, वह चीज़ों के बारे में जानना चाहता है खुद की इच्छा की वजह से, तो वहां पर बच्चा उस चीज़ों को महारत लक्ष्य के अंतर्गत सीख रहा होता है। अब इसको और अच्छे तरीके से समझने के लिए आप एक प्रैक्टिकल एग्जांपल लीजिए। आप सबने थ्री इडियट मूवी जो कि आमिर खान की थी आपने देखी होगी, उसमें जो आमिर खान ने कैरेक्टर प्ले किया था उस कैरेक्टर को याद करिए कि वो जिस नाम से बीटेक कॉलेज में एडमिशन लिया वो खुद का नाम नहीं था, वो सिर्फ और सिर्फ पढ़ना चाहता था, उसके पढ़ने की इच्छा थी। इस वजह से देखिए कि वह चीज़ों को कितना डीपली समझ रहा था और चीज़ों को लास्ट तक आप मूवी देखे होंगे तो उसमें समझ पाए होंगे कि वो नाम के पीछे नहीं भाग रहा था, डिग्री, डिग्री के पीछे नहीं भाग रहा था, नंबर के पीछे नहीं भाग रहा था, बल्कि चीज़ों को समझने के लिए वो सिर्फ और सिर्फ ज्ञान प्राप्त करने के लिए उस कॉलेज में एडमिशन लिया था। तो जब बच्चा तत्पर होता है तो उसके लिए परफॉर्मेंस मायने नहीं रखती है कि वो फर्स्ट आ रहा है या फिर फेल हो रहा है, सिर्फ वो चीज़ों को समझना उसका प्राथमिकता होता है और उस चीज़ों में महारत हासिल करना उसका प्राथमिकता होता है। इसके लिए जरूरी क्या है कि बच्चे का इंटरेस्ट, यानी जहां पर महारत शब्द आ जाए वहां पर आपको यह ध्यान रखना है कि वहां पर बच्चे का इंटरेस्ट होगा और बच्चा खुद से चीजों को सीखने के लिए तत्पर रह, होगा। लेकिन जहां पर प्रदर्शन की बात आएगी, जो आमिर खान के दो दोस्त थे उस कैरेक्टर को आप ध्यान रखिएगा, उन लोगों की इच्छा पढ़ने की नहीं थी, उनकी सिर्फ इच्छा ये थी, जैसे कि फरहान का जो कैरेक्टर था उनके पिता उसको इंजीनियर बनना चाहता थे, जबकि उसका खुद का इंटरेस्ट किसमें था, फोटोग्राफर बनने का था। लेकिन वो समाज और परिवार के प्रेशर की वजह से वो बीटेक में एडमिशन ले लिया और अपने आप को समाज में अनुमोदित यानी समाज में प्रशंसा प्राप्त करने के लिए वह समाज की इच्छा के अनुसार प्रतिक्रिया करने लगा, यानी अपने समाज के लिए अपने परफॉर्मेंस को दिखाने लगा। उसकी इच्छा बीटेक करने में नहीं थी, इसीलिए लगातार वो देख रहे होंगे आप कि मूवी में भी दिखाया गया कि वो फेल हो रहा था या फिर उसके परफॉर्मेंस लगातार डाउन होती जा रही थी। क्यों? क्योंकि उसकी खुद की इच्छा नहीं है और थॉर्नडाइक के नियम के हिसाब से जब बच्चा खुद से तत्पर नहीं होगा चीजों के सीखने के लिए तो जबरदस्ती आप उसको मार करके नहीं सिखा सकते। तो जहां पर बच्चे की खुद की इच्छा नहीं है, खुद से बच्चा तत्पर नहीं है, तो वहां पर प्रदर्शन लक्ष्य होता है।
बीटेक तो वो भी कर रहा था और बीटेक आमिर खान भी कर रहा था, लेकिन दोनों का लक्ष्य अलग था। जो फरहान जो कैरेक्टर प्ले किया है वो कर जरूर रहा था, लेकिन समाज के प्रेशर में बीटेक कर रहा था। लेकिन आमिर खान जो बीटेक कर रहा था वो अपनी इच्छा से कर रहा था, खुद से तत्पर था। फरहान जो था वो समाज के प्रेशर में कर रहा था, उसका लक्ष्य सिर्फ और सिर्फ बीटेक की डिग्री प्राप्त करना था। तो वहां पर वो सिर्फ परफॉर्म कर रहा था, उसकी खुद की इच्छा नहीं थी, यानी वो महारत हासिल नहीं कर रहा है। अब मैं समझता हूं कि आपको डिफरेंस समझ में आ गया होगा कि महारत वहीं होगा जहां बच्चा खुद तत्पर होगा चीजों को सीखने के लिए, और परफॉर्मेंस कहां है जहां पर बच्चे की इच्छा नहीं है, वो सिर्फ और सिर्फ समाज से प्रशंसा प्राप्त करने के लिए या फिर अच्छा रिजल्ट लाने के लिए या फिर अनुमोदन प्राप्त करने के लिए, उच्च ग्रेड प्राप्त करने के लिए बच्चा प्रयासरत है, वहां पर प्रदर्शन होगा। और जहां बच्चा खुद से तत्पर है, अपने कौशल पर कार्य कर रहा है, अपने स्किल पर कार्य कर रहा है, तो वहां पर क्या होगा, महारत होगा। इसी को ध्यान में रख करके उत्तर ढूंढेंगे। चौथे विकल्प से शुरुआत कर लेते हैं। कहा जा रहा है कि महारत लक्ष्य में दूसरों के साथ प्रतिस्पर्धा करने के लिए एक निश्चित स्तर के प्रदर्शन को प्राप्त करने पर ध्यान केंद्रित किया जाता है, जबकि प्रदर्शन लक्ष्य में खुद के कौशल और कार्य की समझ सुधारने के लिए केंद्रित होता है। जबकि ये विकल्प क्या दिया गया, उल्टा दिया गया। मैंने आपको क्या बताया था, महारत में बच्चा खुद के स्किल पर काम करता है, खुद के कौशल पर काम करता है, जबकि विकल्प में प्रदर्शन लक्ष्य में बताया गया, इसलिए विकल्प उल्टा हो गया, हमारा उत्तर नहीं होगा। ठीक है, क्योंकि जब बच्चा महारत लक्ष्य को ध्यान में रख करके खुद से तत्पर है चीजों को सीखने के लिए, तभी तो वो खुद के कौशल पर कार्य करेगा कि उसे डीपली सीखना है। जबकि प्रदर्शन लक्ष्य में क्या होता है, बच्चे की इच्छा तो होती नहीं है सीखने की, वो सिर्फ और सिर्फ समाज के प्रेशर में कि मुझे एनी how BTech की डिग्री लेनी है, तो उस कंडीशन में समाज को खुश करने के लिए वो सिर्फ नंबर के पीछे भागता है कि मुझे एनी how degree मिल जाए। ठीक है, वो खुद के कौशल पर काम नहीं कर रहा है, वो इंजीनियर नहीं बनना चाहता है, समाज ने उसे जबरदस्ती बीटेक में एडमिशन दिला दिया, तो ये विकल्प गलत हो गया। तीसरा देखिए, महारत लक्ष्य दूसरों से अनुमोदन प्राप्त करने पर केंद्रित होता है, जबकि प्रदर्शन लक्ष्य विफलता से बचने के लिए केंद्रित होता है। तो यह विकल्प उल्टा दिया गया। महारत में क्या होता है, महारत में देखिए, महारत में क्या होता है कि बच्चा अपने कौशल पर कार्य करता है, वो दूसरों से अनुमोदन प्राप्त करने के लिए नहीं। अब देखिए, जैसे आमिर खान का जो कैरेक्टर था थ्री इडियट में, क्या वो दूसरों की प्रशंसा पाने के लिए कर रहा था? अगर वो ऐसा होता तो फिर वो अपने नाम से एडमिशन लेता, उसको इस बात से फर्क ही नहीं पड़ रहा था कि मेरी डिग्री किसके नाम से है, मुझे डिग्री मिलेगी या नहीं, मेरे कितने नंबर आएंगे, उसको इस बात से मतलब ही नहीं था। वो सिर्फ और सिर्फ अपने स्किल पर काम करना चाहता था, उसका पैशन था इंजीनियर बनना। तो यहां पर वो अनुमोदन प्राप्त करने, करना नहीं चाह रहा था, तो यह विकल्प गलत हो गया। पहला विकल्प देखिए, महारत लक्ष्य विफलता से बचने के लिए केंद्रित होता है, जबकि यह विकल्प उल्टा हो गया। जब बच्चे की खुद से इच्छा है, खुद तत्पर है, तो वो विफल होने से कहां बचेगा? कहने का मतलब कि विफल बच्चे को फेल होने का डर तो तभी आएगा ना जब वो चीजों को नहीं समझेगा। जब वो खुद तत्पर है, समझ रहा है और चीजों को अच्छे तरीके से महारत हासिल कर रहा है, तो वो विफल होने का तो सवाल ही नहीं है। तो ये विकल्प गलत हो गया। आगे देखिए, जबकि प्रदर्शन लक्ष्य दूसरों से अनुमोदन, फिर से प्रदर्शन लक्ष्य अनुमोदन की बात कर रहा है और मान्यता प्राप्त करने पर केंद्रित होता है।
यहाँ पर प्रदर्शन लक्ष्य के बारे में यहाँ से तक तो ठीक लिखी गई है, लेकिन महारत लक्ष्य जो होता है वो विफलता से बचने पर केंद्रित नहीं होता है, इसलिए ये विकल्प गलत हुआ है। अब हमारे पास केवल एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर टू देखिए, महारत लक्ष्य अपने कौशल और कार्य की समझ में सुधार करने पर केंद्रित होता है। देखिए जो आमिर खान का कैरेक्टर था वो क्या था, वो अपने स्किल पर कार्य कर रहा था, वो सिर्फ और सिर्फ इंजीनियरिंग के कॉन्सेप्ट को सीखना चाहता था, यानी अपने स्किल पर काम कर रहा था, यानी यहां तक तो ये सही है। दूसरा देखिए, प्रदर्शन लक्ष्य उच्च ग्रेड प्राप्त करने या बाहरी पुरस्कार प्राप्त करने पर केंद्रित होता है। अब यहां पर बाहरी पुरस्कार में आपका अनुमोदन भी आ सकता है, लोगों की प्रशंसा भी आ सकती है। अब जैसे फरहान का जो कैरेक्टर था उसको ध्यान में रखिए, उनके पिता ने उनको जबरदस्ती बीटेक में एडमिशन दिलाया क्योंकि उनके किसी दोस्त के बच्चे भी बीटेक कर रहे थे। उनका आप एक डायलॉग याद रखिएगा कि शर्मा जी क्या कहेंगे कि इनका बेटा लास्ट ईयर में आकर के बीटेक छोड़ दिया, तो यानी कि वो बच्चा ऑलरेडी समाज के प्रेशर में था, वो सिर्फ और सिर्फ समाज को खुश करने के लिए बीटेक में एडमिशन लिया था। वहीं यहां पर बात की जा रही है कि प्रदर्शन लक्ष्य जो होता है वो उच्च ग्रेड प्राप्त करने या बाहरी पुरस्कार यानी लोगों को खुश करने या फिर किसी इनाम की लालच में या फिर समाज के प्रेशर, समाज की इच्छा के हिसाब से कार्य करने के लिए केंद्रित होता है। लेकिन महारत में क्या होता है, बच्चे को किसी की लालच नहीं है कि मुझे इनाम मिलेगा, लोग मेरी प्रशंसा करेंगे, वो खुद से तत्पर है, वो महारत इसलिए हासिल करना चाहता है क्योंकि उसकी इच्छा है इंजीनियरिंग में, इसलिए ऑप्शन नंबर टू यहां पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट है, यही इसका सटीक जवाब हो जाएगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं आपको सही से समझ में आया होगा। आप कमेंट करके जरूर बताइएगा कि क्या मैं ये प्रश्न समझाने में सफल हूं। अगला प्रश्न पूछा गया था, भाई बहनों के रिश्ते यानी कि जो सिबलिंग होते हैं उनके रिलेशनशिप के बारे में चारों विकल्प में से कौन सा सही है। चौथे विकल्प से शुरुआत करते हैं। कहा जा रहा है कि भाई बहन के रिश्ते की समाजीकरण में कोई भूमिका नहीं है। ध्यान से समझिए, परिवार जो होता है वो बच्चे का प्राथमिक समाजीकरण का कारक होता है। परिवार में माता पिता और भाई बहन भी आते हैं। तो अब यहाँ पर जब पहली बार बच्चा अपने माता पिता के संपर्क में आया जन्म लेने के बाद से और अपने भाई बहनों के साथ रह रहा है, तो समाजीकरण तो वो परिवार से ही सीख रहा है ना, यानी भाई बहन उसके समाजीकरण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे, जबकि विकल्प में क्या बोला जा रहा है कि महत्वपूर्ण भूमिका नहीं निभाते हैं, तो ये गलत हो गया। तीसरा देखिए, केवल प्रारंभिक बाल्यावस्था में ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। अगर प्रश्न पॉजिटिव सेंस में पूछा गया हो तो कोई भी ऐसा विकल्प जिसमें केवल, एकमात्र, एक ही, पूर्ण रूप से, संपूर्ण रूप से, ये जितने भी वर्ड दिख जाएं आपको सोचना ही नहीं है कि क्या बोला जा रहा है, आपको तुरंत कट कर देना, ये कभी भी आपका उत्तर होगा ही नहीं। दूसरा विकल्प देखिए, माता पिता और साथियों के साथ संबंधों के समान है और बाल्यावस्था में समाजीकरण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। यहां तक तो ये बिल्कुल सही है, समाजीकरण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं भाई बहन के रिश्ते, लेकिन माता पिता और साथियों के संबंधों के समान बताया जा रहा है, जो कि गलत है। क्यों? क्योंकि माता पिता का जो आपके प्रति व्यवहार रहेगा वो आप माता पिता का सम्मान करते हैं और माता पिता आपको एक तरीके से दुलारते हुए, प्यार करते हुए आपको चीजों को सिखाते हैं। लेकिन भाई बहन देखिए, अगर आपके हम उम्र है तो जब तक आपके अंदर मैच्योरिटी नहीं आ जाती तब तक आप दोनों लड़ते रहते हैं। तो माता पिता तो ऑलरेडी वो मैच्योर हो चुके हैं ना, वो आपके प्रति आपके भलाई के लिए बात करेंगे। लेकिन अगर भाई बहन हम उम्र है तो मैच्योरिटी आने तक वो एक दूसरे का विरोध करते रहते हैं कि उनको इतना टॉफी मिल गया, मुझे कम टॉफी मिला। तो उनके समाजीकरण और माता पिता के समाजीकरण में डिफरेंस होता है। और जबकि यहां पर क्या बोला गया कि उनके संबंध माता पिता के समान होते हैं, तो ये विकल्प गलत हो गया, इसलिए हमारा उत्तर नहीं होगा। ठीक है, एक ही विकल्प बचा। देखिए, माता और पिता साथियों के संबंध से भिन्न होते हैं और बाल्यावस्था में समाजीकरण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। ये विकल्प सबसे ज्यादा अप्रोप्रिएट है और यही इसका सटीक जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, निम्नलिखित कथनों को पढ़िए और सही विकल्प का चयन करिए। देखिए यहाँ पर एक स्टेटमेंट दिया गया और दूसरा रीजन दिया गया, दोनों को पढ़ करके सही विकल्प का चयन कर लेना है। पहले स्टेटमेंट को पढ़ते हैं। कहा जा रहा है कि बच्चों के बीच विकासात्मक दरों में काफी भिन्नताएं मौजूद होती हैं। ये तो बात बिल्कुल सही है, क्योंकि प्रत्येक बच्चा एक दूसरे से इंडिविजुअल डिफरेंस लिए हुआ है, क्योंकि बच्चे का जो विकास होता है वो बच्चे की आनुवांशिकता के साथ साथ उसको कैसा वातावरण मिल रहा है उन दोनों के अंतःक्रिया यानी इंटरेक्शन पर डिपेंड करता है। जैसे एक उदाहरण मैं आपको देता हूं, मान लीजिए कि किसी वर्ष किसी किसान ने फसल बोया। अब मान लीजिए उस फसल की जो बीज थी वो उत्तम किस्म का था, बीज जो था वो उत्तम था, लेकिन उस वर्ष बारिश नहीं हुई। तो बीज क्या है, बीज में अच्छे पौधे के गुण मौजूद हैं, यानी कि वो आनुवांशिकता जुड़, से जुड़ा हुआ है। और बारिश क्या है, वो इन्वायरमेंट का पार्ट है। अब बीज अच्छा था लेकिन बारिश यानी इन्वायरमेंट अच्छा नहीं था, इस वजह से फसल अच्छा नहीं होगा। अब मान लीजिए कि बीज उत्तम किस्म का नहीं था यानी आनुवांशिकता ठीक नहीं था, लेकिन बारिश बहुत अच्छा हुआ, यानी आनुवांशिकता कम थी, अच्छी नहीं थी, लेकिन वातावरण बहुत अच्छा मिला, तो भी उसका विकास अच्छा नहीं होगा। यानी कि उत्तम बीज और बारिश दोनों अगर प्रॉपर रहेगी तभी जाकर के फसल अच्छा होगा। इसी प्रकार से बच्चे का भी विकास होता है। अगर बच्चे में आनुवांशिकता उत्तम किस्म का है और साथ ही साथ उसको वातावरण भी अच्छा मिल रहा है, तभी बच्चे का संज्ञानात्मक और सभी चीजों का विकास हो पाता है। ठीक है, इसी को ध्यान में रख करके यहां पर देखिएगा, यहां पर क्या बोला जा रहा है कि बच्चों के विकासात्मक दरों में काफी भिन्नताएं होती है। अब मान लीजिए बच्चे को कोई अलग एनवायरनमेंट मिल रहा है और दूसरे बच्चे का मान लीजिए कि जो उनकी है, आनुवांशिकता थी वो भिन्न है, तो जाहिर सी बात है दोनों का विकास का दर तो भिन्न हो जाएगा। तो ये तो बात बिल्कुल पॉजिटिव हो गई। रीजन देखिए क्या दिया जा रहा है, विकासात्मक अंतर आनुवांशिक और अनुभवात्मक विविधताओं की जटिल अंतःक्रिया का एक अनिवार्य परिणाम है। अनुभवात्मक विविधता का मतलब कि जो बच्चे वातावरण में अनुभव कर रहे हैं, अब वातावरण में अनुभव कर रहे हैं यानी वो वातावरण का पार्ट हो गया, और आनुवांशिकता क्या है, ये आपका जो आपके माता पिता से आपके गुण ट्रांसफर हो रहे हैं आप में, उसकी बात की जा रही है। तो ये और ये दोनों के इंटरेक्शन पर ये डिपेंड करता है, ये भी बात बिल्कुल सही है। और चूंकि इस पर डिपेंड करता है इसलिए ये प्रत्येक बच्चा एक दूसरे से भिन्न होता है, यानी ए और आर दोनों सही है और जो आर है वो एक ही सही तरीके से व्याख्या करता है, जो कि ऑप्शन नंबर चार में दिया गया। देखिए ए और आर दोनों सही है और आर एक ही सही व्याख्या करता है, ऑप्शन नंबर चार बिल्कुल सटीक जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, निम्नलिखित कथन में विकास के किस सिद्धांत को दर्शाया गया है। देखिए यहाँ पर एक स्टेटमेंट दिया गया और इसके बाद से विकल्पों को आपको ढूंढना है कि कौन सा विकल्प इसका सही तरीके से व्याख्या करता है। देखिए क्या कहा जा रहा है, जो बच्चे अपने शुरुआती वर्षों में भाषा सीखने के लिए अनुकूल वातावरण से वंचित रहते हैं उन्हें बाद के जीवन में भाषा चुनने में थोड़ी कठिनाई होती है। अब जैसे मान लीजिए कि आप जब बचपन में रहे होंगे तो वातावरण से संपर्क करते हुए आपको कोई भी हिंदी भाषा नहीं सिखाया होगा, या फिर जो भी आपके गांव देहात में आपके आस पड़ोस में जो भाषा बोली जा रही होगी वो आपको कोई ग्रामर के रूल नहीं सिखाए होंगे, लेकिन आप लोगों ने दूसरों के अनुकरण करते हुए उनका एक तरीके से उन्हीं शब्दों को सुनते सुनते उन्हीं वर्णों को बार बार दोहराते और दोहराते आप खुद से बोलना सीख जाते हैं। यही बोला जा रहा है कि अगर आपको शुरुआती वर्षों में ये भाषा सीखने का मौका नहीं मिला, यानी आप वातावरण से वंचित रह गए, तो बाद में सुन आपको सीखने में, भाषा को सीखने में कठिनाई होती है। तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि भाषा का जो विकास होता है वो एक संवेदन काल में होता है। जैसे आज के डेट में आपकी एज मान लीजिए बीस पच्चीस प्लस हो चुकी होगी, तो आज अगर आप किसी वातावरण में भी रख दिया जाए तो चीज़ों को सीखने में आपको कठिनाई होगी। लेकिन आप जब शुरुआती वर्षों में रहते हैं तो आप में चीज़ों को सीखने की क्षमता बहुत जल्दी रहती है। जैसे कि आप देखिए कुछ एज और आपका बढ़ जाएगा तो आपके सोचने और या फिर नए चीज़ों को सीखने की आपकी क्षमता धीरे धीरे कम होती चली जाती है। इसीलिए शुरुआती वर्षों में कोई भी लैंग्वेज के कॉन्टैक्ट में अगर बच्चा आ रहा है तो उसको जल्दी एक्वायर कर लेता है। इसीलिए बोला जाता है कि भाषा विकास का एक संवेदनशील काल है। ऑप्शन नंबर चार इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा। देखिए इसी स्टेटमेंट के अनुसार आपको उत्तर देना था। बाकी के विकल्पों को अगर हम लोग देखें, देखिए भाषा का विकास पूरी तरह आनुवांशिकता पर निर्भर है। मैंने आपको क्या बताया था, केवल एकमात्र एक ही पूर्ण रूप से, संपूर्ण रूप से, पूर्ण रूप से यानी पूरी तरह। अब कहीं पर भी अगर प्रश्न पॉजिटिव सेंस में है और पूरी तरह पूर्ण रूप से केवल एकमात्र एक ही ऐसे शब्द दिख जाए, वो तुरंत उत्तर काट दीजिएगा, कभी भी हमारा उत्तर नहीं होगा। दूसरा देखिए, भाषा और अनुभूति जटिल रूप से पारस्परिक परस्पर संबंधित है। ये विकल्प पॉजिटिव है, ये विकल्प पॉजिटिव है, फिर भी हमारा उत्तर नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि हमें इस दिए गए स्टेटमेंट के अनुसार उत्तर ढूंढना है। हमसे ये पूछा जा रहा है कि एक निश्चित टाइम पीरियड में ही बच्चा भाषा को अच्छी तरीके से सीख सकता है, तो यहां पर इसके बारे में बात नहीं की जा रही है। ये स्टेटमेंट सही तो है लेकिन इसके बारे में बात नहीं की जा रही है, इसलिए ये विकल्प गलत हो गया। तीसरा देखिए, विकास अव्यवस्थित और अप्रत्याशित है, तो ये तो ये भी बिल्कुल गलत है। विकास तो व्यवस्थित होगा ना, अब ऐसा थोड़ी है कि पैंसठ साल की एज में जाकर के कोई भाषा को सीखेगा। विकास व्यवस्थित है तभी तो प्रत्येक बच्चा शुरुआती समय में जो उसको एनवायरनमेंट मिला, जिस भाषा का एनवायरनमेंट मिला, उस भाषा को वो एक्वायर कर लेता है, अर्जित कर लेता है। तो ये भी विकल्प गलत हो गया। एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर चार इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा।
अगला प्रश्न पूछा गया है, वह विद्यार्थी जो पठन वैफल्य यानी कि जो डिसलेक्सिया से जूझ रहा है को पढ़ना सिखाया जा सकता है। यानी डिसलेक्सिया क्या होता है? पढ़ने में अक्षमता। जैसे आपने एक मूवी देखी होगी तारे जमीन पर, उसमें क्या होता था, जो मेन कैरेक्टर था बच्चे का, वो चीज़ों में डिफरेंस नहीं कर पाता था कि ये बी है या फिर ये डी है। ये कभी इसको डी समझता था, कभी इसको बी समझता था। तो इस प्रकार की पढ़ने में अक्षमता, इसे ही हम लोग पठन वैफल्य या फिर डिसलेक्सिया बोलते हैं। इसी को ध्यान में रख करके उत्तर ढूंढेंगे। देखिए, अब जब बच्चा पढ़ने में अक्षमता है, यानी वो चीज़ों को समझने में, वर्णों को या फिर अल्फ़ाबेट को समझने में उसमें को, उसको प्रॉब्लम हो रही है, तो बच्चे में जब समस्या है तो हम उसके स्तर पर जाकर के उसको हेल्प करेंगे, यानी इंडिविजुअल डिफरेंसेज है। अब आप इस बच्चे को प्रतिभाशाली बच्चे के साथ तुलना करके उसके पाठ्यचर्या के हिसाब से इसको नहीं पढ़ा सकते। क्यों? क्योंकि ये बच्चा नॉर्मल बच्चों से अलग है, इसको नॉर्मल चीज़ों को समझने में कठिनाई हो रही है। तो सबसे पहले इसके लेवल पर एज ए टीचर हमें आना होगा। तो देखिए, पहले विकल्प से शुरुआत करते हैं, उन्हें कई विकर्षणों में अध्ययन करने के लिए प्रोत्साहित करके, यानी कि कहा यह जा रहा है कि कई डिस्ट्रैक्शन उसको, डिस्ट्रैक्शन में उसको पढ़ने के लिए प्रेरित करने की बात की जा रही है। एक तो बच्चा वैसे ही नहीं समझ पा रहा है, अब उसको क्या किया जा रहा है, कई ऐसे डिस्टर्बिंग एलिमेंट हैं उसके बीच में बच्चे को पढ़ाया जा रहा है, तो क्या वो बच्चा ध्यान लगा पाएगा? एक तो बच्चा वैसे ही नहीं समझ पा रहा था और उसको और भी डिस्ट्रैक्शन करने वाली चीज़ें, डिस्टर्ब करने वाली चीज़ें अगर उसके बीच में है तो जाहिर सी बात है उसका मन और ज़्यादा भटकेगा। तो ये तो निगेटिव हो गया ना, देखने में ही आपको निगेटिव लग रहा है। दूसरा देखिए, उच्च ग्रेड स्तर के पठन ग्रंथ प्रदान करके, यानी कि higher grade level reading text. अब यहां पर बच्चा नॉर्मल चीजों को नहीं पढ़ पा रहा है, बी और डी में डिफरेंस नहीं कर पा रहा है, तो वो उच्च ग्रेड यानी हायर लेवल का रीडिंग टेक्स्ट कैसे पढ़ पाएगा? ये तो उसके लिए और कठिन हो जाएगा ना, तो ये तो उत्तर होगा नहीं। तीसरा देखिए, सुधारात्मक पठन सुनिश्चित करने के लिए सख्त, देखिए सख्त दंड के उपयोग के माध्यम से। देखिए कहीं पर भी विकल्प में आपको सख्त दिख जाए या फिर दंड दिख दिख जाए, दंड शाब्दिक हो या फिर शारीरिक हो, एनसीएफ 2005 और राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 इसको सीधे तौर पर निषेध करती है। तो सख्त दंड या फिर केवल सख्त वर्ड भी दिख जाए वो हमेशा निगेटिव होगा, कभी भी आपका उत्तर नहीं हो सकता। आपके पास एक ही विकल्प बचा, प्रणालीगत ध्वन्यात्मक प्रशिक्षण के माध्यम से, यानी कि थ्रू सिस्टमेटिक फोनोलॉजिकल ट्रेनिंग। अब यहां पर बच्चे को ध्वनि उन शब्दों का बार बार सुनाया जा रहा है, उन चीजों का बार बार ध्वनि सुनाया जा रहा है और इसको एक तरीके से विजुअल के माध्यम से भी दिखाया जा रहा है। जैसे बार बार उसको बोला जाएगा बी बी, इस प्रकार से देखिए ध्वन्यात्मक प्रशिक्षण, यानी कि उसको बार बार चीजों को सुनाया जा रहा है प्रणाली एक सिस्टम के तहत, ठीक है, और उन सभी चीजों को दिखाया जा रहा है। तो जब बार बार बच्चा बी बी सुनेगा और इसको ऐसे देखेगा तो कहीं ना कहीं बच्चे के माइंड में इसकी एक इमेज बनेगी जीन पियाजे के सिद्धांत के अनुसार, जिसे उन्होंने स्कीमा कहा था। तो ये विकल्प सबसे ज्यादा अप्रोप्रिएट है और यही इसका सटीक जवाब हो जाएगा।
अगला प्रश्न पूछा गया है, बोध आधारित शिक्षण यानी कि अंडरस्टैंडिंग बेस्ड टीचिंग, यानी बच्चे को समझा करके उस कॉन्सेप्ट के बारे में सिखाना, शिक्षण कराना का अंतर्निहित सिद्धांत यह विश्वास करता है कि, पहले विकल्प से शुरुआत करेंगे, शिक्षार्थियों की क्षमताएँ एवं आवश्यकताएँ विविध हैं जिन्हें मानक निर्देशों पर ध्यान केंद्रित किए बिना पूरा नहीं किया जा सकता। देखिए क्या कहा जा रहा है कि मानक निर्देश पर केंद्रित करना, मानक निर्देश जहां पर भी जिस भी विकल्प में दिख जाए आपको तुरंत सोचना ही नहीं है, ये विकल्प हमेशा ही गलत होता है। क्यों? क्योंकि कक्षा समावेशी कक्षा की आज बात की जाती है जिसमें प्रत्येक बच्चे की जरूरत अलग है। कोई श्रवण बाधित बालक है तो उसको आप नॉर्मल बच्चे की तरह बोल करके नहीं पढ़ा सकते क्योंकि वो सुन ही नहीं पाएगा आपके इंस्ट्रक्शन को। कोई अगर दृष्टिबाधित बालक है तो ब्लैक बोर्ड पर आप लिख करके नॉर्मल बच्चों की तरह नहीं पढ़ा सकते क्योंकि वो बच्चा देखा ही नहीं सकता। यानी मानक निर्देश सबके लिए एक प्रकार के निर्देश नहीं हो सकते। और विकल्प में क्या कह रहा है कि मानक निर्देशों के बिना पूरा किया ही नहीं जा सकता, तो ये विकल्प निगेटिव हो गया, हमारा उत्तर नहीं होगा। दूसरा देखिए, शिक्षार्थी निष्क्रिय प्राप्त करता है और शिक्षक के पास सही ज्ञान है, ये भी विकल्प निगेटिव है। आज हम लोग बच्चों के सक्रिय भागीदारी की बात करते हैं, यानी बच्चा सक्रिय रहेगा, खुद एक्टिव रहेगा सीखने के लिए, क्योंकि एनसीएफ और राष्ट्रीय शिक्षा नीति करके सीखने की बात करता है। करके सीखने के लिए क्या जरूरत है कि बच्चा खुद एक्टिव रहे, खुद सक्रिय रहे। विकल्प में निष्क्रिय बात की जा रही है, इसलिए विकल्प निगेटिव हो गया। और ध्यान दीजिए यहाँ पर प्राप्तकर्ता की बात की जा रही है। देखिए बच्चे कोई पेन ड्राइव थोड़ी है कि कंप्यूटर में लगाया और ज्ञान ट्रांसफर हो गया, नहीं, बच्चे ज्ञान को प्राप्त नहीं करते हैं बल्कि अपने ज्ञान का निर्माण करते हैं, इसके लिए उनकी सक्रिय भागीदारी होना आवश्यक है। चौथे विकल्प की बात करते हैं, शिक्षार्थी कम जानते हैं और शिक्षा शिक्षण में विद्यार्थियों के लिए तथ्यों का प्रसारण शामिल है। कोई भी ऐसा विकल्प जो कि शिक्षार्थियों के कम आंके वो हमेशा निगेटिव होता है। देखिए बच्चा अगर नर्सरी में भी जा रहा है तो भी अपने पूर्व ज्ञान को लेकर के जाता है। बच्चे को डायरेक्टली एबीसीडी नहीं सिखाया जाता, बल्कि बच्चे को ऐसे सिखाया जाता है A for apple, B for ball. क्यों सिखाया जाता है? क्योंकि बच्चा तीन साल का जब पहली बार प्री प्राइमरी यानी नर्सरी में जा रहा है तो कभी ना कभी तो तीन साल के दौरान वो एप्पल खाया होगा, कभी ना कभी तो वो बॉल से खेला होगा, यानी ये उसका पूर्व अनुभव हो गया। बॉल और एप्पल उसका पूर्व अनुभव हो गया और पूर्व अनुभव से जोड़ करके उसको अंग्रेजी भाषा के अल्फाबेट को सिखाया जा रहा है, यानी ये उसका पहले का ज्ञान ही तो है, जो भी उसको पहले से पता है वो उसका अनुभव हो गया, यानी उसको ज्ञान है। और विकल्प में क्या कह रहा है कि बच्चे कम जानते हैं, अपनी उम्र के हिसाब से वो बहुत ज़्यादा जान रहा है। इसीलिए जीन पियाजे ने बच्चों को नन्हा वैज्ञानिक कहा था। कोई भी ऐसा विकल्प जो कि बच्चे को कम आके वो हमेशा निगेटिव होता है, कभी भी आपका उत्तर नहीं होगा। अब हमारे पास केवल एक ही विकल्प बचा। देखिए ऐसा करने के लिए एक सुविधाजनक वातावरण प्रदान किए जाने पर शिक्षार्थी ज्ञान का निर्माण कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर ज्ञान के निर्माण की बात की जा रही है, यानी बच्चा सक्रिय होकर खुद अपने ज्ञान का निर्माण करता है। एनसीएफ और राष्ट्रीय शिक्षा नीति के अनुसार ऑप्शन नंबर तीन बिल्कुल अप्रोप्रिएट है, यही इसका सटीक जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, जटिल समस्याओं से जूझ रहे अमन के समस्या समाधान कौशल विकसित करने में एक शिक्षक किस प्रकार से मदद कर सकता है। ध्यान से समझिएगा, जब भी किसी बच्चे में ब्रेन स्टॉर्मिंग को डेवलप करना हो जिसके माध्यम से बच्चा प्रॉब्लम को सॉल्व करेगा, तो इसके लिए ज़रूरी ये है कि हम बच्चे को उसके लेवल के हिसाब से प्रश्नों को दें। जैसे बच्चे का जो लेवल है उससे एक स्टेप ऊपर देंगे तभी बच्चा कुछ नया क्रिटिकल थिंकिंग करके चीज़ों को सीख पाएगा। और इसके लिए ज़रूरी क्या है कि एज ए टीचर हम बच्चे को ज़्यादा से ज़्यादा मोटिवेट करें ताकि वह बच्चा प्रॉब्लम सॉल्विंग में क्रिएटिविटी को लगा पाए और प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाए। चौथे विकल्प से शुरुआत करते हैं। कहा जा रहा है कि उसे उत्तर प्रदान करके, जब बच्चे को आपने उत्तर ही बता दिया तो आप समस्या समाधान में उसकी हेल्प क्या कर रहे हैं? आप तो उसको डायरेक्टली उत्तर बता दिए ना, जबकि प्रश्न क्या बोला गया, समस्या समाधान करना है। समस्या समाधान टीचर नहीं करेगा, टीचर बस हेल्प करेगा, उसको सपोर्ट करेगा, उसको मोटिवेट करेगा, प्रॉब्लम को सॉल्व बच्चे के द्वारा ही करना है। जबकि चौथे विकल्प में क्या बोला जा रहा है कि उसको उत्तर ही बता दिया गया, तो ये तो निगेटिव हो गया। दूसरा, तीसरा देखिए, उसे प्रयोग करने और जोखिम लेने से हतोत्साहित करके, कोई भी ऐसा विकल्प जो कि बच्चे को हतोत्साहित करे, डिस्करेज करे, डीमोटिवेट करे, वो हमेशा निगेटिव होता है। कहीं पर भी अगर आपको ये शब्द दिख जाए सीटेट के पेपर में, आप तुरंत बिना सोचे समझे उस विकल्प को काट दीजिएगा अगर प्रश्न पॉजिटिव सेंस में है तो, ठीक है। चूंकि प्रश्न यहाँ पर पॉजिटिव सेंस में है और विकल्प निगेटिव था तो हमारा उत्तर नहीं होगा, क्योंकि विकल्प भी हमारा पॉजिटिव वाला ही होना चाहिए। दूसरा देखिए, उसे कहकर कि वह समस्या को सुलझाना छोड़ दे, ये भी एक तरीके से डिमोटिवेट करना, हतोत्साहित करने के जैसा ही है, ठीक है। देखिए, to give up, give up means छोड़ देना, यानी कि ये भी डिमोटिवेट किया जा रहा है बच्चे को, इसलिए ये भी हमारा उत्तर नहीं होगा। अब हमारे पास केवल एक ही विकल्प बचा, उसे मंथन करने और अपने विचार करने के लिए प्रोत्साहित करना। जहां पर भी प्रोत्साहन जैसे शब्द दिखे वो हमेशा पॉजिटिव होते हैं, और चूंकि प्रश्न हमसे पॉजिटिव सेंस में पूछा गया, ऑप्शन नंबर एक सटीक जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, माध्यमिक कक्षाओं में अधिगम के लिए एक अनुकूल कक्षा का वातावरण किस पर केंद्रित होता है? ध्यान से समझिएगा, कहा यह जा रहा है कि कक्षा का वातावरण किस प्रकार का होना चाहिए छह से आठ वाली कक्षा में, यानी माध्यमिक कक्षा में। चौथे विकल्प से शुरुआत करते हैं। कहा जा रहा है कि अनुबंधन और पुनर्बलन, यानी कि कंडीशनिंग और रीइंफोर्समेंट की बात की जा रही है। रीइंफोर्समेंट का मतलब कि बच्चे को किसी भी प्रकार का इनाम देने की बात हो रही है, प्रोत्साहन देने की बात हो रही है, पुनर्बलन देने की बात हो रही है। तो ये पुनर्बलन पर केंद्रित नहीं होता है। क्यों? क्योंकि छह से आठ का जब बच्चा है, आप उसको बार-बार इनाम नहीं देंगे कि तुम पढ़ाई करो तब मैं तुम्हें इनाम के तौर पर खाने के लिए चॉकलेट दूंगा। नहीं, वो बच्चा खुद से पढ़ने के लिए प्रेरित होता है। आपको एज ए टीचर सिर्फ उसको एक पॉजिटिव इन्वायरमेंट देना है ताकि बच्चे के अंदर इंटरेस्ट पैदा हो और बच्चे के अंदर जिज्ञासा पैदा हो चीज़ों को सीखने के लिए। आप बार-बार उसको किसी चीज़ का लालच नहीं देंगे, क्योंकि अगर लालच के आधार पर बच्चे को कुछ सिखाया जा रहा है तो वो खुद से प्रेरित होकर नहीं सीख रहा है, वो सिर्फ इनाम की लालच में कर रहा है। और इनाम जो होता है वो बहुत शॉर्ट पीरियड के लिए होता है। जैसे एक एग्जाम्पल मैं देता हूँ, आपके घर में दो बच्चे रहे होंगे, आप उनको बोलिएगा जिसमें अभी नैतिकता नहीं है, चार से पाँच साल का बच्चा, उससे बोलिएगा बेटा एक गिलास पानी ला दो, वो नहीं लाएगा।
लेकिन जैसे ही आप बोलेंगे बेटा एक गिलास पानी ला दो मैं आपको एक चॉकलेट दूंगा, वो तुरंत भाग करके जाएगा और आपके लिए एक गिलास पानी ला करके देगा। आपको क्या लग रहा है वो आपके कहने पर पानी ला करके दिया? नहीं, वो चॉकलेट की लालच में पानी ला करके दिया। लेकिन कभी ना कभी तो एक ऐसा टाइम पीरियड आएगा कि जब रोज रोज चॉकलेट खाने से उसका मन भर जाएगा। उसके बाद आप लाख कहेंगे कि बेटा एक गिलास पानी ला दो, वो नहीं लाएगा। क्यों? क्योंकि वो पानी ला रहा था उस इनाम की लालच में, यानी चॉकलेट की लालच में। जब इनाम से उसका मन भर गया यानी वो पानी भी नहीं लाएगा, यानी अनुक्रिया भी नहीं कर रहा है। इसी प्रकार से अब इसको जोड़ करके देखिए, छह से आठ वाला जब बच्चा है, जब उसके मन में इनाम की लालच बैठ जाएगी कि अगर मैं पढ़ाई करूंगा तो मुझे चॉकलेट मिलेगा, तो वो पढ़ना खुद की इच्छा से नहीं चाह रहा है, वो सिर्फ चॉकलेट की लालच में पढ़, पढ़ रहा है। लेकिन कभी ना कभी तो उसका मन भर जाएगा, और जब मन भर जाएगा चॉकलेट से तो वो पढ़ना भी छोड़ देगा। इसलिए पुनर्बलन हमेशा निगेटिव होगा, ठीक है। और अनुबंधन की बात की जा रही है। अनुबंधन क्या होता है? जैसे कि आपने विभिन्न मनोवैज्ञानिकों का अनुबंधन का सिद्धांत, कंडीशनिंग का सिद्धांत पढ़ा था, जैसे पावलोव का था, अन्य का भी सबका था। तो यहाँ पर देखिए आप बच्चों को सीखने के लिए कंडीशन में नहीं डालेंगे, बस बच्चे को आप जिज्ञासु बना दीजिए। थॉर्नडाइक का तत्परता का नियम यही तो कहता है कि बच्चा खुद से पढ़ने के लिए तत्पर हो जाएगा अगर उसके अंदर खुद सीखने की रुचि रहेगी। और जब बच्चे खुद तत्पर होते हैं तो उनका जो अधिगम होता है वो अर्थपूर्ण होता है और काफ़ी लंबे समय तक होता है। तो यहाँ पर अनुबंधन की आवश्यकता ही नहीं है, पुनर्बलन की आवश्यकता ही नहीं है। अगर बच्चे जिज्ञासु हो जाए, और जिज्ञासा तभी बच्चे में जन्म होगी, जन्म लेगी जब बच्चे के मन में उस चीज़ को जानने की इच्छा होगी, और इच्छा तभी होगी जब बच्चे को सही ढंग से सही शिक्षण विधि के माध्यम से पढ़ाया जाएगा और बच्चे में उस चीज़ों को जानने के प्रति जिज्ञासा उत्पन्न की जाएगी। तो ये टीचर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। और ये कैसे होगा? ये कक्षा का वातावरण पॉजिटिव बना करके होगा, ठीक है। चलिए तीसरा विकल्प दिया गया प्रतिस्पर्धी लोकाचार, यानी कि कॉम्पिटिटिव एथॉस की बात की जा रही है। देखिए ये भी विकल्प निगेटिव है। क्यों निगेटिव है? क्योंकि अगर सकारात्मक प्रतिस्पर्धा की बात होगी तो वो विकल्प पॉजिटिव हो, होता है, लेकिन केवल प्रतिस्पर्धा की बात होगी तो वो विकल्प हमेशा निगेटिव होता है। कैसे, ध्यान से समझिएगा। अब मान लीजिए एक कक्षा समावेशी कक्षा है जिसमें पैर से विकलांग बालक भी है, नॉर्मल बालक भी है, तो हम पैर से विकलांग जो बालक है उसका नॉर्मल बालक के साथ कंपटीशन तो करा नहीं सकते, रेस कंपटीशन तो करा नहीं सकते। तो यहाँ पर एक दूसरे का प्रतिस्पर्धा हो ही नहीं सकता। मान लीजिए कि कोई आप वाइवा ले रहे हैं कक्षा में और उसी कक्षा में नॉर्मल बालक भी है और श्रवण बाधित बालक भी है जो सुन नहीं सकता, तो आप उन दोनों का प्रैक्टिकल वाइवा में क्या कंपटीशन करा सकते हैं? नहीं करा सकते, क्योंकि दोनों की जरूरतें अलग हैं और दोनों का अलग अलग तरीके से मूल्यांकन होगा। कंपटीशन समावेशी कक्षा में पॉसिबल ही नहीं है और कंपटीशन से एक दूसरे बच्चे में निगेटिविटी ही केवल आती है। कंपटीशन होना चाहिए लेकिन वो पॉजिटिव वे में होना चाहिए। केवल कंपटीशन की जहां पर बात आ जाएगी वो हमेशा निगेटिव होता है, कभी भी हमारा उत्तर नहीं होगा। पहला विकल्प देखिए, सब सजा और शर्मिंदगी के डर से। सजा तो वैसे भी एनसीएफ डायरेक्टली मना कर चुका है, और शर्मिंदगी की जहां तक बात आती है तो शर्मिंदा जब बच्चे होते हैं तो उसमें निगेटिव इमोशन जनरेट होता है, और जो बच्चे का इमोशन यानी जो उनका संवेग है वो उनके संज्ञान, संज्ञान का मतलब क्या है, क्या होता है, किसी भी चीज़ को जानना। तो जब आप निगेटिव आपके मन में फीलिंग है तो कहीं ना कहीं आपका संज्ञान भी प्रभावित होता है। आप इसको ऐसे समझिए, आप किसी भी चीज़ को लेकर के अगर दुखी हैं तो उस दौरान आप कॉपी किताब उठा करके देखिएगा, आपका पढ़ने में मन ही नहीं लगेगा। जब मन नहीं लगेगा तब आप चीज़ों को सीख भी नहीं पा रहे हैं। इसी प्रकार से जब बच्चे के मन में निगेटिव इमोशन आता है तो वह निगेटिव इमोशन जो होता है उसके पढ़ने की इच्छा को खत्म कर देता है। क्यों? क्योंकि जो बच्चे का संवेग होता है वो उसके संज्ञान यानी चीज़ों को समझने की क्षमता को निगेटिव तौर पर प्रभावित करता है। अब बच्चा चूंकि शर्मिंदा है या फिर डरा हुआ है तो उस कंडीशन में क्या हो गया कि बच्चे में निगेटिव इमोशन आ गया, जिसकी वजह से उसका संज्ञान जो है निगेटिव तौर पर प्रभावित हो जाएगा, इसलिए हमारा उत्तर नहीं हो सकता। अब हमारे पास केवल एक ही विकल्प बचा, कोऑपरेटिव लर्निंग यानी कि सहकारी अधिगम। आपने लेव वाइगोत्स्की का सिद्धांत पढ़ा होगा जिसमें उन्होंने क्या कहा था, एमकेओ टर्म दिया था, यानी मोर नॉलेजेबल अदर, यानी कोई भी एक ऐसा पर्सन जो मेरे से ज़्यादा जानता है, चाहे वह मेरे हम उम्र हो, मेरे से छोटा बालक हो या फिर मेरे से बड़ा बालक हो, अगर किसी भी पॉइंट के बारे में वो मेरे से ज़्यादा जानता है तो मेरे संज्ञान में वृद्धि कर सकता है, यानी कि कोऑपरेटिव, एक दूसरे का सहायता करते हुए हम अधिगम कर सकते हैं। ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल अप्रोप्रिएट है, यही इसका सटीक जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, लेव वाइगोत्स्की का मानना था कि विकास यानी कि जो डेवलपमेंट होता है लेव वाइगोत्स्की के अनुसार कैसे होता है। तो लेव वाइगोत्स्की का जो सिद्धांत है सामाजिक सांस्कृतिक अंतःक्रिया का सिद्धांत, यानी कि डायरेक्टली बच्चा जो है समाज से और सांस्कृतिक तौर पर इंटरेक्शन यानी कि कम्युनिकेशन, संपर्क करके चीज़ों के बारे में सीखता है, यानी उसका विकास होता है। इसी को ध्यान में रख करके उत्तर ढूंढेंगे। पहला देखिए, प्रकृति में असंतत होता है यानी कि डिसकॉन्टिन्यूअस इन नेचर बताया जा रहा है, तो ये हमारा उत्तर नहीं होगा क्योंकि इसके बारे में उन्होंने बात नहीं की है। दूसरा देखिए, आनुवांशिक प्रोग्रामिंग का खुलासा है यानी कि अनफोल्डिंग ऑफ जेनेटिक प्रोग्रामिंग, तो ये भी हमारा उत्तर नहीं होगा। तीसरा देखिए, सीधे परिपक्वता के परिणाम से होता है। परिपक्वता यानी कि मैचुरेशन की बात जीन पियाजे ने की थी, जबकि प्रश्न किसके अनुसार पूछा गया, लेव वाइगोत्स्की के अनुसार पूछा गया है, तो ये भी वाला विकल्प हमारा उत्तर नहीं होगा। अब हमारे पास एक ही विकल्प बचा, देखिए सीधे सामाजिक संपर्क के परिणाम से होता है। सामाजिक संपर्क यानी कि सामाजिक सांस्कृतिक अंतःक्रिया का सिद्धांत, यानी संपर्क जब बच्चा करेगा यानी इंटरेक्शन कर रहा है, यानी यही विकल्प इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट है लेव वाइगोत्स्की के अनुसार। ऑप्शन नंबर चार सटीक जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, पियाजे के अनुसार गुणात्मक रूप से चार विभिन्न अवस्थाएं, जो उन्होंने चार अवस्थाएं बताई थी, संवेदी गामक अवस्था, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था और अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था, ये जो चार अवस्थाएं उनके द्वारा बताई गई वह गुणात्मक रूप से क्या है, आ, कौन सा विकल्प इसका सही तरीके से व्याख्या करता है। देखिए पहले विकल्प से शुरुआत करेंगे। कहा जा रहा है कि दुनिया की विभिन्न संस्कृतियों में व्यापक रूप से भिन्न होती है। दुनिया की विभिन्न संस्कृति की बात की जा रही है। जैसे मान लीजिए कि इंडिया में कोई बच्चा पैदा हुआ तो जीरो से दो साल का बच्चा जब है, जब उसे सेंसरी मोटर अवस्था बताया गया यानी कि संवेदी गामक अवस्था बताया गया, तो क्या इंडिया में जो बच्चा पैदा हो रहा है इस एज में जो उसके प्रॉपर्टीज होंगी, जिस प्रकार से उसका डेवलपमेंट होगा, क्या अमेरिका में जो बच्चा पैदा होगा इस एज में उसके डेवलपमेंट से अलग होगा? जब इस एज में बच्चा अपने विभिन्न इंद्रियों से चीज़ों के बारे में संज्ञान प्राप्त करता है, तो क्या अमेरिका में बैठा हुआ बच्चा इस अवस्था में अमूर्त चिंतन कर सकता है? नहीं कर सकता। यानी कि चाहे किसी भी देश में हो, दुनिया का कोई भी संस्कृति हो, वहां पर जो अवस्थाएं जीन पियाजे ने बताई हैं कि इस अवस्था में ये ये प्रॉपर्टी होगी, वो भिन्न नहीं होगा, बल्कि इस प्रत्येक दुनिया में वो समान होगा। जबकि यहाँ पर भिन्न बताया जा रहा है तो ये हमारा उत्तर नहीं होगा। दूसरा देखिए, उदाहरण देकर के समझाती है कि बच्चों का मन लघु वयस्क मन होता है, तो ये ठीक तो है लेकिन पूरी तरीके से अप्रोप्रिएट नहीं है, आगे आपको पता चलेगा क्यों। तीसरा देखिए, बच्चों के जेनेटिक कोड पर निर्भर होता है। जेनेटिक कोड कहने का मतलब कि जो बच्चे का जो माता पिता से जो उसको गुण ट्रांसफर हो रहे हैं, जेनेटिक कोड्स की बात की जा रही है, उससे पूरी तरीके से निर्धारित होता है, जो कि विकल्प गलत है। क्यों? क्योंकि जीन पियाजे ने ये कहा था कि आप मुझे बच्चे दे दीजिए, मैं उनको इंजीनियर, डॉक्टर, चोर कुछ भी बना सकता हूं। यानी कि उन्होंने किस पर फोकस किया था? वातावरण पर फोकस किया था, ना कि ज़्यादा से ज़्यादा जेनेटिक कोड पर। उन्होंने वातावरण पर फोकस किया था क्योंकि जिस प्रकार से जैसा जिस बच्चे को इन्वायरमेंट मिलेगा उसी प्रकार से बच्चा अनुभव करके चीज़ों के बारे में सीखता है। अब मान लीजिए किसी को अच्छा इन्वायरमेंट नहीं मिला, चोरी चमारी वाला इन्वायरमेंट मिला, तो जाहिर सी बात है वो इंजीनियर डॉक्टर थोड़ी बनेगा। वो उसी प्रकार के माहौल में पला बड़ा है, तो उसी प्रकार के माहौल के हिसाब से अनुक्रिया उसका हुआ है और उसी हिसाब से उसे अनुभव भी प्राप्त हुआ है, उसी हिसाब से उसमें मैचुरेशन भी आएगी और उसी हिसाब से वो अनुक्रिया भी करेगा बाद में जाकर के। तो जेनेटिक कोड पर निर्भर वाला विकल्प गलत हो गया। अब हमारे पास केवल एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर चार देखिए, बच्चों के विकास में के सार्वभौमिक पैटर्नों का प्रतिनिधित्व करती है। अब जो चारों उन्होंने अवस्थाएं बताई, जीरो से दो साल, दो से सात साल, सात से ग्यारह साल और ग्यारह प्लस, तो यहाँ पर जो प्रत्येक एज ग्रुप के हिसाब से जो जो प्रॉपर्टीज उन्होंने बताई है, दुनिया में कहीं पर भी बच्चा जन्म लेगा उसका सार्वभौमिक यानी यूनिवर्सल पैटर्न होगा, वो प्रॉपर्टीज उसमें इसी एज में चाहे किसी भी देश में वो बच्चा होगा, इसी एज में वो प्रॉपर्टीज परिलक्षित होंगी, जो कि ये विकल्प बिल्कुल अप्रोप्रिएट है, ठीक है। और ये जो दूसरा वाला विकल्प है ये ऑलरेडी चौथे वाले विकल्प में कहीं ना कहीं इंक्लूडेड है, इसलिए अब दूसरा वाला विकल्प संकुचित हो गया और ऑप्शन नंबर चार अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूं आपको बेहतर ढंग से समझ में आया होगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सी पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत की सीमा है, यानी कि कौन सा उसका लिमिटेशन है जिसके बारे में वो पियाजे का सिद्धांत बात नहीं करता है। देखिए पहला विकल्प दिया गया है, वह संज्ञानात्मक विकास में भाषा की भूमिका पर अत्यधिक बल देता है, जो कि गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि भाषा पर सबसे ज़्यादा बल किसने दिया है? भाषा पर सबसे ज़्यादा बल ले वाइगोत्स्की ने दिया है। उन्होंने ही कहा है कि बच्चे एक दूसरे से इंटरेक्शन करके अपने संज्ञान का विकास करते हैं। इंटरेक्शन के लिए, एक दूसरे से बातचीत करने के लिए क्या जरूरी है? भाषा की जरूरत है। जबकि प्रश्न हमसे जीन पियाजे के अनुसार पूछा गया है तो ये इसका अप्रोप्रिएट आंसर नहीं होगा। दूसरा देखिए, वह संज्ञानात्मक विकास में व्यक्तिगत विभिन्नताओं को ध्यान नहीं रखता है, तो ये भी गलत है, क्योंकि हमसे ये पूछा जा रहा है कि उनकी आलोचना किस बात पर की जाती है, आपको सीधे वो वाला पॉइंट ढूंढना है, ठीक है। तीसरा देखिए, वह संज्ञानात्मक विकास में जैविक कारकों की भूमिका को ध्यान नहीं रखता है, तो ये भी गलत है। किस बात की वजह से उनकी आलोचना की जाती है वो चौथे विकल्प में दिया गया, वह संज्ञानात्मक विकास पर संस्कृति और सामाजिक कारणों के प्रभाव को ध्यान में नहीं रखता है। ये विकल्प सबसे ज़्यादा जरूरी है। क्यों? क्योंकि सामाजिक तौर पर और सांस्कृतिक तौर पर बच्चे इंटरेक्शन करके सीखते हैं, क्योंकि बच्चे का जो इन्वायरमेंट है वो भी इंपॉर्टेंट है, और इन्वायरमेंट यानी उसका सामाजिक कारण और किस संस्कृति में वो पला बड़ा है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर चार जो है वो ले वाइगोत्स्की इस पर ज़्यादा फोकस किए हैं, लेकिन जीन पियाजे जो है इस पर ज़्यादा फोकस नहीं किए। जीन पियाजे ये मानते थे कि बच्चे खुद से करके जो अनुभव प्राप्त करते हैं, जो उनमें मैच्योरिटी आती है, जो उनमें एक तरीके से आप कह लें कि बच्चे मैचुरेट मैचुरेशन पॉइंट को जब अचीव करते हैं तब उनमें संज्ञान होता है। जैसे आप बच्चे रहे होंगे तो जब मूवी देखते होंगे तो मान लीजिए किसी एक्टर की डेथ हो गई उस मूवी में, और अगली मूवी में आपने देखा कि वो फिर से आ गया, तो आपको उस समय समझ में नहीं आता था कि ये तो पिछली मूवी में मर चुका था, ये कैसे जिंदा हो गया, क्योंकि आप उस समय वो मृत्यु का जो कॉन्सेप्ट होता है, डेथ का जो कॉन्सेप्ट होता है, वो समझने के लिए मैच्योर नहीं थे। लेकिन जैसे आपकी एज बढ़ी और आप मैच्योरेशन पॉइंट पर आए और उस कॉन्सेप्ट को समझे, तब जाकर के आपको संज्ञान प्राप्त हुआ कि वो सिर्फ एक्टिंग कर रहा था मरने की, एक्चुअल में वो मरा नहीं था, क्योंकि एक बार जो आदमी की मृत्यु हो जाती है वो दोबारा नहीं जिंदा हो सकता है। तो आपको ये चीज़ें कब समझ में आई? जब आप मैच्योर हुए, जब आप में मैच्योरिटी आई। तो जीन पियाजे जो थे वो ज़्यादा से ज़्यादा मैच्योरिटी पर फोकस किए हैं, जबकि ले वाइगोत्स्की जो थे वो ज़्यादा से ज़्यादा किस पर फोकस किए? वो ज़्यादा से ज़्यादा सामाजिक सांस्कृतिक अंतःक्रिया पर फोकस किए थे। तो जो चौथा विकल्प है इसको इसको जो जीन पियाजे थे वो इग्नोर कर दिए थे और इसी वजह से इनकी आलोचना की जाती है और यही इसकी सीमा है। ऑप्शन नंबर चार इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, निम्नलिखित कथनों को पढ़िए और सही विकल्प को चयन करिए। यहाँ पर देखिए एक स्टेटमेंट दिया गया और दूसरा रीजन दिया गया, दोनों को पढ़ करके हमें सही विकल्प का चयन कर लेना है। पहले स्टेटमेंट को पढ़ लेते हैं। कहा जा रहा है कि प्रत्येक वर्ष लता, जो कि कक्षा सात की शिक्षिका है, उनके क्षेत्रों में कैरियर पर चर्चा करने के लिए एक महिला गणित प्रोफेसर और एक पुरुष नर्स को अपनी कक्षा में आमंत्रित करती है। ध्यान दीजिएगा क्या बोला जा रहा है, एक महिला गणित की प्रोफेसर है और एक नर्स, जो कि कैसा नर्स है, पुरुष नर्स, अपनी कक्षा में आमंत्रित करती है। यानी वो क्या कर रही है, देखिए हमारे समाज में ये आ, एक तरीके से अवधारणा व्याप्त है कि जो नर्स होगी वो कौन होगी, फीमेल होगी, और जो गणित का प्रोफेसर होगा वो मेल होगा। क्यों? क्योंकि एक आम धारणा है कि महिलाएँ आर्ट साइड से पढ़ाई करती हैं और पुरुष जो है वो साइंस साइड से पढ़ाई करते हैं, जबकि जो मैडम है, लता मैडम जो है, वो प्रत्येक वर्ष जब बच्चों को इस प्रकार से उदाहरण प्रस्तुत करिए तो वो क्या कर रही है, कहीं ना कहीं जो लिंग के प्रति रूढ़िवादी विचार है कि महिला है तो यही काम करेगी और पुरुष है तो यही काम करेगा, उसको तोड़ने के लिए बच्चों के सामने ऐसे उदाहरण प्रस्तुत कर रही है जो कि लिंग के विपरीत कार्य करे। जैसे पहले लिंग से ये तय होता था कि नर्स है यानी महिला होगी, लेकिन यहाँ पर उनके द्वारा पुरुष नर्स को सामने प्रस्तुत किया गया। गणित का प्रोफेसर लिंग के आधार पर यह तय माना जाता था कि गणित कठिन होता है और इस हिसाब से पुरुष इस गणित विषय से पढ़ाई करते हैं और महिला आर्ट्स आर्ट से पढ़ाई करती है, जबकि गणित का प्रोफेसर उन्होंने महिला को ला करके कक्षा में खड़ा किया। तो कहीं ना कहीं बच्चों में जो लिंग के प्रति पहले अवधारणा बनी होगी उसको तोड़ने में कहीं ना कहीं शिक्षक अपना प्रयास कर रही हैं। ठीक है, तो इसी को ध्यान में रखिए।
रीजन क्या दिया गया है? लैंगिक जेंडर अंतर जन्मजात है और समाज के माध्यम से अग्रहित नहीं होता है। यानी कहा यह जा रहा है कि जो जेंडर डिफरेंस है are innate and not acquired through society. देखिए जेंडर जो होता है ना, वो जेंडर जो होता है वो एक सामाजिक संरचना है, और जो लिंग होता है, ध्यान से समझिएगा, लिंग जो होता है कि लड़का है या फिर लड़की है, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ मेल है या फिर फीमेल है, ये जैविक होता है। जैविक होता है यानी बच्चे का जब जन्म हुआ तो बच्चे के जन्म के ही, से ही आप उसके शरीर के संरचना के हिसाब से तय कर देते हैं कि ये मेल है या फिर फीमेल है। अब वो समाज नहीं तय कर रहा है कि ये मेल है या फिर फीमेल है, बल्कि उसके शरीर की संरचना के हिसाब से बायो, बायोलॉजिकली ये चीज़ें प्रूव्ड है कि वो मेल होगा या फिर फीमेल होगा। तो जो लिंग होता है वो जैविक संरचना है, लेकिन जो जेंडर होता है, जो जेंडर होता है वो सामाजिक संरचना होता है, वो समाज के द्वारा तय होता है। कैसे? जब बच्चे का जन्म हुआ तो वो तो तय हो गया लिंग के हिसाब से कि वो क्या है, वो जैविक संरचना हो गया कि ये लड़का है या लड़की है। लेकिन समाज ये तय करता है कि लड़की है तो उसके लिए फ्रॉक पहनाया जाएगा और लड़का है तो उसके लिए पैंट शर्ट पहनाया जाएगा। ये कोई जन्म से तय नहीं हो रहा है, बल्कि समाज ने ये तय कर रखा है, समाज ने ये व्यवस्था बना रखी है कि लड़की है तो साड़ी पहनेगी, लड़का है तो कोट पैंट पहनेगा, लड़की है तो समी सलवार पहनेगी, लड़का है तो पैंट शर्ट पहनेगा, इस प्रकार की चीज़ें। तो वो चीज़ें जो कि समाज ने तय की हुई है और ये थोपी हुई है, तो उसे हम लोग सामाजिक संरचना कहते हैं। जबकि विकल्प में क्या बोला जा रहा है, देखिए जो जेंडर होता है वो जन्मजात है, जबकि जन्मजात क्या होता है, जन्मजात आपका जैविक को कहते हैं और जन्मजात आपका लिंग होता है, जेंडर आपका जन्मजात नहीं होता है। यहाँ पर जेंडर को जन्मजात बोला गया, इसलिए विकल्प गलत हो गया, यानी ए सही है और आर गलत है, ए सही है आर गलत है। दिए गए विकल्प में देखिए ऑप्शन नंबर एक में बात की गई, ए सही है आर गलत है, इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, एक प्रगतिशील कक्षा में विद्यार्थी, देखिए पहले विकल्प से शुरुआत करते हैं, अधिक प्रश्न नहीं पूछते हैं। तो बच्चे की अगर किसी प्रश्न को लेकर के जिज्ञासा है तो वो प्रश्न पूछ सकता है, चाहे कितने भी प्रश्न पूछे, तो ये विकल्प गलत हो गया, क्योंकि प्रगतिशील कक्षा है यानी कक्षा में सभी बच्चे को स्वतंत्रता है कि वह अपनी जिज्ञासा शांत कर सकता है टीचर से प्रश्न पूछ करके, जबकि यहाँ पर उसका उल्टा बोला जा रहा है, तो ये गलत हो गया। शिक्षक से प्रश्न पूछते हैं, ये बात बिल्कुल सही है, एक दूसरे से प्रश्न पूछते हैं, ये भी सही है, क्योंकि बच्चा इंटरेक्शन करेगा चाहे वह अपने हम उम्र बच्चों के साथ या फिर टीचर के साथ, यानी एक दूसरे से भी प्रश्न पूछ सकता है। चौथा देखिए, स्वयं से प्रश्न पूछते हैं, तो स्वयं से प्रश्न पूछ सकते हैं, तो ये भी बात बिल्कुल सही है, क्योंकि बच्चे खुद का भी मूल्यांकन करते हैं जिसे स्व मूल्यांकन कहा जाता है, और स्व मूल्यांकन के लिए क्या जरूरी है, जब बच्चा खुद से प्रश्न पूछेगा, तो यानी बी, सी और डी तीनों विकल्प इसके सही हैं, जो कि ऑप्शन नंबर तीन में दिया गया। ऑप्शन नंबर तीन इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर है। अगला प्रश्न पूछा गया है, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग होने से जुड़ी अपेक्षाओं को क्या कहा जाता है और इन्हें कब सीखा जाता है? ध्यान से समझिएगा। पुल्लिंग और स्त्रीलिंग यानी मेल और फीमेल होने से समाज की कुछ अपेक्षाएँ हमसे जुड़ी हुई हैं। जैसे महिला है तो उससे परिवार के लोग ये अपेक्षा करते हैं कि वो घर का चूल्हा चौका संभालेगी, और अगर पुरुष है तो वो उससे ये अपेक्षा की जाती है कि वो बाहर जाकर के आजीविका का साधन जुटाएगा। जैसे कि आप देख लीजिए, अपने घर में ही देख लीजिए, अगर आपके भाई बहन होंगे और माता पिता का अगर तबीयत खराब हो रहा होगा तो लड़के से उम्मीद नहीं की जाती है कि वो खाना बनाएगा। उम्मीद किससे की जा रही है? लड़की से उम्मीद की जाती है कि वो घर का खाना बनाएगी। और जो हॉस्पिटल का या फिर ये सब चीज़ें जो देख रेख करने वाली चीज़ें हैं, बाहर जाने वाली चीज़ें हैं, वो लड़के से उम्मीद की जाती है। ये लिंग के आधार पर समाज ने हमारे ऊपर पहले से ये अपेक्षाओं को, अपने उम्मीदों को हमारे ऊपर थोपा हुआ है। तो इसको क्या बोलते हैं? इसको जेंडर भूमिका बोलते हैं, जेंडर भूमिका। और ये कब सीखा जाता है? देखिए, बाल्यावस्था की सभी अवस्थाओं से लेकर के वयस्कता में भी ध्यान से समझिएगा। बाल्यावस्था जो सबसे पहले शैशवावस्था आता है जीरो से दो साल, उसके बाद से दो से लेकर के बारह साल तक बाल्यावस्था और किशोरावस्था बारह से लेकर के अठारह वर्ष तक माना जाता है। अब यहाँ पर जो बाल्यावस्था है दो से बारह साल, इसको तीन फिर से कैटेगराइज किया गया है। पहला दो से लेकर के छः साल, इसे पूर्व बाल्यावस्था बोलते हैं। उसके बाद से छः से लेकर नौ साल, इसे मध्य बाल्यावस्था बोलते हैं। और नौ से लेकर के बारह साल, इसे उत्तर बाल्यावस्था बोलते हैं। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब यहाँ पर देखिए, जब बच्चा दो से छः साल का है, लेकिन इससे पहले जब बच्चा जीरो से दो साल का था, यानी कि शैशवावस्था में था, तो दो साल के बच्चे को आप अगर लड़का है तो उसको फ्रॉक भी पहना देंगे तो उसको परहेज नहीं होता है, क्योंकि उस समय वो चीज़ों के बारे में नहीं जान रहा होता है कि मैं लड़का हूँ या लड़की हूँ, उसको ये चीज़ों की समझ नहीं होती। लेकिन जैसे ही बच्चा दो से लेकर के छः साल के एज में आता है, अब अगर कोई लड़का है उसको आप फ्रॉक पहना करके दिखा दीजिए, वो पहनेगा ही नहीं। अगर कोई लड़की है उसको अगर आप पैंट शर्ट या फिर ये सभी चीज़ें पहना करके दिखा दीजिए, वो पहन तो लेगी, लेकिन कहीं ना कहीं उसका अपोज करेगी कि मैं लड़की हूँ, मेरे लिए फ्रॉक लाइए। तो यहाँ पर इस एज ग्रुप में लिंग के आधार पर क्या कपड़ा पहनना है जो कि समाज ने तय किया हुआ है, इसके बारे में बच्चे समझ रखना शुरू कर देते हैं। और इसके ऊपर जैसे जैसे जाएंगे, चाहे वो उत्तर बाल्यावस्था, मध्य बाल्यावस्था या फिर बारह से अठारह साल की या फिर इससे ऊपर की बात होगी, तब तक तो बच्चा पूरी तरीके से मैच्योर हो जाता है और समझने लगता है कि लड़की हूँ तो मुझे समाज में ये करना है, लड़का है तो मुझे समाज में ये करना है। तो बाल्यावस्था की सभी अवस्थाओं से लेकर के वयस्कता तक, यानी बच्चा जब मैच्योर हो रहा है तब तक वह इन चीज़ों को सीख रहा होता है। अब जैसे आज आपकी एज जो है वो बीस पच्चीस साल होगी होगी तो भी आप इन सभी चीज़ों को आज भी अपने समाज में देख सकते हैं कि आपके भाई बहन भी होंगे तो घर में अगर किसी की तबीयत खराब हो गई माता पिता की, तो उम्मीद की जाती है कि लड़की यानी कि बहन खाना बनाएगी, लड़के से उम्मीद नहीं की जाती है। क्यों? क्योंकि ये सामाजिक तौर पर हमारे ऊपर समाज ने ये थोपा हुआ है कि लड़की है तो वो घर का ही काम करेगी और लड़का है तो वो बाहर जाकर के आ, काम करेगा, बाहर का काम करेगा। तो ये बाल्यावस्था से ही बच्चे के माइंड में चीज़ें चलने लगती हैं और वो अवयस्कता तक चलती हैं। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर एक इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट है, यही इसका सटीक जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, बुद्धि के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा दृष्टिकोण शिक्षार्थियों के बीच विविधता के सम्मानपूर्ण विचार का समर्थन करता है?
देखिए, पहले विकल्प से शुरुआत करेंगे। कहा जा रहा है कि बुद्धि वातावरणीय कारणों से प्रभावित नहीं होती है। अब कहा यह जा रहा है कि जो वातावरण जिस इन्वायरमेंट में बच्चा रह रहा है उससे उसका बुद्धि प्रभावित नहीं होगा। अगर ऐसा होता तो जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं, अगर एक बार उसने जन्म लेते समय जो भी उसके माता पिता से उसके गुण ट्रांसफर हो गए, तब तो वो प्रैक्टिस करके भी कहीं सरकारी नौकरी नहीं पा पाता। ऐसा थोड़ी होता है। वातावरणीय कारक क्या है? जो वो प्रैक्टिस कर रहा है, लगातार मेहनत कर रहा है कि मुझे सरकारी नौकरी लेनी है, अगर वो पहले से ही डिसाइड हो जाता जन्म के समय तो वो जान जाता, तो वो मेहनत क्यों करता? वातावरण जो है डायरेक्टली बच्चे के बुद्धि को प्रभावित करता है, क्योंकि बच्चे का जो संज्ञान है उसको मेहनत करके बच्चा अपने संज्ञानात्मक विकास को बढ़ा सकता है, यानी अपनी बुद्धि को बढ़ा सकता है। तो ये बात बिल्कुल निगेटिव होगी, हमारा उत्तर नहीं होगा। दूसरा देखिए, बुद्धि आनुवांशिक कारकों से प्रभावित नहीं होती है, ये भी निगेटिव है। अब मान लीजिए कि आपके माता पिता से जो आपको गुण ट्रांसफर हो रहे हैं, प्रॉपर्टीज जो आपको आपके अंदर ट्रांसफर हो रही है, जेनेटिक प्रॉपर्टीज, उससे भी तो आपकी बुद्धि तय होती है ना, उससे भी तो आप प्रभावित होते हैं, क्योंकि बच्चे का जो संज्ञानात्मक विकास है वो दोनों तरीके से प्रभावित होता है, यानी आनुवांशिक लक्षणों से भी और जिस वातावरण में वो रह रहा है उससे भी वो प्रभावित होता है। जबकि यहाँ पर क्या बोला गया कि आनुवांशिक लक्षण से प्रभावित नहीं होता है, तो ये तो गलत हो गया। तीसरा देखिए, बुद्धि को मापने के लिए बुद्धि लब्धि परीक्षण ही एकमात्र साधन है। मैं आपको पहले भी बता चुका हूं, केवल एकमात्र एक ही, पूर्ण रूप से, संपूर्ण रूप से, ऐसे जितने भी शब्द आपको दिख जाए किसी भी विकल्प में, वो हमेशा निगेटिव होता है। अब हमारे पास केवल एक ही विकल्प बचा, बुद्धि बहुआयामी है और समय के साथ बदल सकती है। समय के साथ बदल सकती है, यानी अगर आप मेहनत करेंगे तो आपके संज्ञान में वृद्धि होगी, आपका संज्ञानात्मक विकास होगा, आपकी बुद्धि बढ़ेगी और आप सरकारी नौकरी ले सकते हैं। ऑप्शन नंबर चार बिल्कुल अप्रोप्रिएट है, यही इसका सटीक जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, निम्नलिखित में से किसने सामान्य बुद्धि की अवधारणा की आलोचना की और बुद्धि का एक वैकल्पिक सिद्धांत प्रस्तावित किया? देखिए, इसका उत्तर हो जाएगा option number two, Howard Gardner. Howard Gardner ने बुद्धि के कई प्रकार बताए हैं, जैसे कि स्थानिक बुद्धि, तार्किक बुद्धि, गणितीय बुद्धि, इस प्रकार से अलग-अलग बुद्धि के उन्होंने प्रकार बताए हुए हैं, जैसे कि इंटरपर्सनल, इंट्रापर्सनल, ये सभी बुद्धि के प्रकार हैं। उन्होंने ये बताया कि बुद्धि सामान्य बुद्धि की अवधारणा यानी एक प्रकार की बुद्धि बच्चे, बच्चे में नहीं होती है, वो जो अलग-अलग प्रकार बताए थे सभी प्रकार की बुद्धि सब में होती है, लेकिन जिस पर ज़्यादा फोकस किया जाएगा वो बुद्धि हावी हो जाती है और बाकी सब दब जाती है। जैसे कि मान लीजिए कोई गणितज्ञ है तो वो ज़्यादा किस पर फोकस कर रहा है, रीजनिंग पर फोकस कर, फोकस कर रहा है, गणित पर फोकस कर रहा है, तो उसमें तार्किक बुद्धि ज़्यादा होगी। अगर कोई नेता है तो उसमें बोलने की क्षमता ज़्यादा है, दूसरों को मोहित करने की क्षमता ज़्यादा है, तो उसमें तार्किक बुद्धि कम होगी और बाकी वाला जो दूसरों को सम्मोहित करने वाला यानी कि इंटरपर्सनल जो इंटेलिजेंस होता है वो उसमें ज़्यादा होगा, दूसरों को मोटिवेट करके अपनी तरफ आकर्षित करने के लिए। तो ये सभी चीज़ें जिस पर ज़्यादा मनुष्य काम करेगा उसी प्रकार की बुद्धि उसमें ज़्यादा पाई जाएगी। लेकिन सभी प्रकार की बुद्धि सब में होती है। यानी उन्होंने क्या कहा कि एक वैकल्पिक सिद्धांत, यानी कि प्रत्येक प्रकार की बुद्धि का एक विकल्प होता है, और बुद्धि के कई प्रकार बताए थे हावर्ड गार्डनर ने। ऑप्शन नंबर टू इसका बिल्कुल सटीक जवाब है, यही इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, लॉरेंस कोहलबर्ग के सिद्धांत की आलोचना कैरोल गिलगन द्वारा क्यों की गई? तो देखिए, लॉरेंस कोहलबर्ग ने जो अपना सिद्धांत प्रस्तुत किया था उसमें उन्होंने 10 से लेकर के 16 साल के बच्चों को एक हिंज की कहानी सुनाई जिसमें नैतिक दुविधा थी और उसके हिसाब से बच्चे किस प्रकार से उत्तर दिए उसके हिसाब से उन्होंने नैतिक, नैतिकता का सिद्धांत दिया था। लेकिन जो 10 से 16 साल के बच्चे थे इसमें उन्होंने सिर्फ मेल बच्चों को लिया था, फीमेल को इग्नोर कर दिया था। इसी बात को लेकर के कैरोल गिलगन उनका अपोज करती हैं कि जब आपने महिलाओं पर इस प्रकार का कोई परीक्षण किया ही नहीं तो फिर ये कहीं ना कहीं जो महिला है उसको आपने इग्नोर कर दिया, तो उसके लिए आप सिद्धांत कैसे दे सकते हैं। इसी बात को लेकर के देखिए, नैतिक तर्क में लैंगिक भिन्नताओं की अपेक्षा करने के लिए की गई है, ठीक है। यानी उन्होंने लिंग को ध्यान में नहीं रखा कि महिलाएँ किस प्रकार से नैतिक तर्क कर सकती हैं या फिर किस प्रकार से उनमें नैतिकता का विकास होता है, इस पर उन्होंने फोकस ही नहीं किया। इस वजह से इनकी आलोचना की जाती है कैरोल गिलगन के द्वारा। ऑप्शन नंबर एक सटीक उत्तर होगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, एक शिक्षिका अपने विद्यार्थियों को अधिसंज्ञानात्मक कौशल विकसित करने में मदद करना चाहती है, निम्नलिखित में से कौन सी रणनीति सबसे प्रभावशाली होगा? अधिसंज्ञान यानी मेटाकॉग्निशन की बात की जाती है। जब भी मेटाकॉग्निशन होगा, मेटाकॉग्निशन होगा तो वहां पर बच्चा अपने खुद के सोचने समझने की स्किल पर विचार करता है। यानी बच्चे जब अपने खुद के चिंतन पर चिंतन करें, यानी बच्चा जब स्वयं के अधिगम पर जब चिंतन करता है तो उसे ही मेटाकॉग्निशन बोलते हैं। तो कोई भी ऐसा विकल्प जिसमें बच्चा खुद के लर्निंग पर जब चिंतन करेगा वही वाला विकल्प हमारा सही होगा, इसी को मेटाकॉग्निशन बोलते हैं। चौथे विकल्प से शुरुआत करते हैं, विद्यार्थियों को सभी सीखने के कार्यों के लिए विस्तृत और निर्देशात्मक निर्देश प्रदान करना, तो ये तो गलत है। आगे आपको पता चलेगा क्यों, क्योंकि यहाँ पर खुद के लर्निंग पर चिंतन करने की बात ही नहीं है। मेटाकॉग्निशन का मतलब क्या होता है, बच्चा खुद की लर्निंग एबिलिटी, खुद के लर्निंग स्किल पर कहीं ना कहीं चिंतन कर रहा होता है, थिंकिंग कर रहा होता है। तीसरा देखिए, विद्यार्थियों को याद करने के लिए पाठ सौंपना। अब आपको आगे पढ़ना ही नहीं, कहीं पर भी विकल्प अगर रटना याद करना ऐसे शब्द दिख जाए आपको आगे पढ़ना ही नहीं है। पहला देखिए, विद्यार्थियों को अभिप्रेरित करने के लिए लगातार ग्रेड और प्रतिपुष्टि प्रदान करना। ग्रेड यानी नंबर की बात की जा रही है, कोई भी ऐसा विकल्प जो कि ग्रेड की बात करें, नंबर की बात करें, वो हमेशा निगेटिव होता है। हमारे पास केवल एक ही विकल्प बचा, विद्यार्थियों को प्रोत्साहित करना कि वे स्वयं अपने अधिगम पर चिंतन करें और अपने प्रगति का मूल्यांकन करें। ऑप्शन नंबर टू देखिए, इसी की बात मेटाकॉग्निशन करता है कि बच्चा स्वयं के लर्निंग यानी खुद के लर्निंग के बारे में वह चिंतन करता है और खुद स्व मूल्यांकन करते हुए खुद अपना फीडबैक देता है कि मैं चीज़ों को सीख पा रहा हूँ या नहीं। ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल अप्रोप्रिएट है, यही इसका सटीक जवाब हो जाएगा। अगले प्रश्न में देखिए, एक स्टेटमेंट दिया गया और दूसरा रीजन दिया गया और दोनों को पढ़ करके हमें सही विकल्प का चयन कर लेना है। पहले स्टेटमेंट को पढ़ते हैं। शिक्षकों को संकल्पना को मजबूत करने के लिए विद्यार्थियों को अपने स्वयं के संकल्पना के उदाहरणों और गैर उदाहरणों की पहचान करने के लिए कहना चाहिए। ये बात बिल्कुल सही है, कैसे ध्यान से समझिएगा। संकल्पना के उदाहरण और गैर उदाहरण का मतलब क्या हुआ कि जैसे मान लीजिए कि बच्चे को अगर कोई कॉन्सेप्ट बताया जा रहा है तो उस कॉन्सेप्ट पर आधारित उसके क्या एग्जाम्पल हो सकते हैं, ये बच्चों से पूछा जा रहा है और कुछ एग्जाम्पल्स टीचर के द्वारा दिए जा रहे हैं और बच्चे से पूछा जा रहा है कि जो कॉन्सेप्ट पढ़ाया गया है उससे ये रिलेटेड है या नहीं, यानी कि उससे जुड़ा होगा तो उसके उदाहरण हो जाएंगे और अगर उससे जुड़ा नहीं होगा तो गैर उदाहरण हो जाएंगे। ये बच्चा डिफ्रेंशिएट कैसे कर पाएगा एग्जाम्पल में, जब बच्चा कॉन्सेप्ट को समझा होगा। यानी ये बात तो बिल्कुल सही हो गई, ठीक है। ये ये विकल्प क्या कह रहा है कि बच्चों को सीखने के लिए स्वयं के संकल्पना, यानी बच्चे ने जो कुछ भी सीखा है, अपना खुद का जो उनका थिंकिंग है, खुद का जो उनका कॉन्सेप्ट है, जो भी उन्होंने सीख करके अनुभव प्राप्त किया है, उसके उदाहरण और गैर उदाहरण की पहचान करने के लिए कहना चाहिए। यानी कि बच्चा जब अगर उस कॉन्सेप्ट से जुड़े एग्जाम्पल और उस कॉन्सेप्ट से अलग एग्जाम्पल की पहचान कर ले रहा है, यानी बच्चा अपने कॉन्सेप्ट जो कि वो समझा है, अनुभव प्राप्त किया है, उसमें कहीं ना कहीं एक तरीके से आप कह सकते हैं महारत हासिल कर लिया, ताकि वो चीज़ों में डिफ्रेंशिएट कर पा रहा है कि कौन इस कॉन्सेप्ट पर आधारित है और कौन सा इस पर आधारित नहीं है, ठीक है। तो ये बिल्कुल पॉजिटिव होगा। दूसरा देखिए, उदाहरणों के बारे में सोचने से संकल्पना को मजबूत किया जाता है, जबकि गैर उदाहरण विद्यार्थियों को भ्रमित करते हैं। ये भी, ये विकल्प निगेटिव है। कैसे? अब यहां तक तो ये बिल्कुल सही था, लेकिन यहां के बाद ये निगेटिव हो गया। जैसे मान लीजिए अगर बच्चे को बताया गया कि जो न्यूटन का तृतीय नियम है, क्रिया प्रतिक्रिया का नियम, कि अगर कोई वस्तु पर, अगर कोई वस्तु पर आप अगर कोई बल लगाते हैं तो ये वस्तु भी आप पर उतना ही बल विपरीत दिशा में लगाती है। ये क्रिया प्रतिक्रिया का नियम हो गया, ठीक है। अगर कोई ट्रेन इस दिशा में चल रही है और दूसरी ट्रेन इस दिशा में चल रही है तो दोनों का वेग जो होता है वो क्या होता है, वो जुड़ जाता है। और अगर ट्रेन इसके विपरीत दिशा में चल रही है तो दोनों का वेग जो होता है वो डिफरेंस हो जाता है। तो क्या ये कॉन्सेप्ट और ये कॉन्सेप्ट एक है? अगर मैं जो ये एग्जाम्पल दे रहा हूँ, क्या ये इस कॉन्सेप्ट पर अप्रोप्रिएट बैठेगा? नहीं बैठेगा। यानी बच्चा अगर गैर उदाहरण, देखिए यहाँ पर क्या बोला गया, गैर उदाहरण अगर बच्चा समझ पा रहा है कि ये इस कॉन्सेप्ट से जुड़ा हुआ है, है या नहीं, यानी उसका कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। जबकि विकल्प क्या बोला जा रहा है, विकल्प ये बोला जा रहा है कि गैर उदाहरण विद्यार्थी को भ्रमित करते हैं। ये भ्रमित कहाँ कर रहा है, ये तो बिल्कुल डिफ्रेंशिएट क्रिएट कर पा रहा है बच्चा कि हाँ ये उदाहरण इससे जुड़ा हुआ नहीं है। ये तभी संभव है जब बच्चा नियम समझा होगा। यानी ये विकल्प गलत हो गया और ए वाला सही है, जो कि ऑप्शन नंबर एक में बात की गई है, ए सही है परंतु आर गलत है, इसका बिल्कुल सटीक जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, अधिगम के सामान्य सिद्धांत बताते हैं कि विद्यार्थी बेहतर रूप से सीखते हैं यदि शिक्षक। विद्यार्थी कब बेहतर तरीके से सीखेंगे, एज ए टीचर हमसे पूछा जा रहा है। पहले विकल्प से शुरुआत करते हैं, पहले अवधारणा को उसके प्रतीकात्मक रूप में प्रस्तुत करें, फिर उसे भौतिक रूप में आए। ध्यान से समझिएगा, भौतिक रूप पर आए का मतलब क्या हो गया कि भौतिक रूप यानी फिजिकल तौर पर। अब बच्चे प्राइमरी लेवल, प्राइमरी में भी दो सेक्शन बांटा गया है, एक, एक से पाँच और दूसरा छः से आठ। छः से आठ को UPPER PRIMARY बोला जाता है, लेकिन ये आरटी एक्ट में प्राइमरी के अंतर्गत ही रखा गया है, ठीक है, ध्यान से समझिएगा। अब यहाँ पर प्राइमरी लेवल पर बच्चों को ये कहा जाता है कि बच्चे चीज़ों को देख करके जल्दी समझते हैं, यानी बच्चे को अगर भौतिक रूप से दिखाया जाएगा, फिजिकल तौर पर दिखाया जाएगा और तब जाकर के उसका प्रतीकात्मक रूप दिखाया जाएगा, तब बच्चे को ज़्यादा समझ में आएगा। जबकि विकल्प क्या बोला जा रहा है, विकल्प में बच्चे को भौतिक रूप में यानी फिजिकल तौर पर बाद में दिखाया जा रहा है, इसलिए ये विकल्प निगेटिव हो गया, हमारा उत्तर नहीं होगा। दूसरा देखिए, पहले उस पर चर्चा करें जिसके बारे में विद्यार्थी को नहीं पता और फिर उस पर आए जो विद्यार्थी को पहले से जानते हैं। एनसीएफ और राष्ट्रीय शिक्षा नीति ये कहता है कि बच्चे के पूर्व अनुभव से जोड़ करके बताना है, यानी बच्चे का पूर्व अनुभव क्या है जो उसको पहले से पता है, तो पहले उस पर आना है कि जो कि बच्चे को पहले से पता है और उसके बाद उस पर आना है जिस पर हमें बच्चे को सिखाना है, यानी बच्चे के अनुभव से जोड़ करके नए शिक्षा को देना है, जबकि विकल्प इसका उल्टा बोल रहा है, इसलिए हमारा उत्तर नहीं होगा। चौथा विकल्प दिया गया है, पहले तर्क और कारण के संदर्भ में अवधारणाओं पर चर्चा करें और फिर विचारों को सत्यापित करने का अवसर दें। देखिए, बच्चे का जो खुद का विचार है पहले उसको सत्यापित करने का आपको अवसर देना होगा। क्यों? क्योंकि आज हम लोग बाल केंद्रित शिक्षा की बात करते हैं जिसमें बालक को आपको अवसर देना है ज़्यादा से ज़्यादा। अगर बच्चे का खुद का कोई विचार है तो उसको सत्यापित करने का आप उसको मौका दीजिए, उसको वेरीफाई करने का मौका दीजिए। तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि पहले बच्चे को अवधारणा बताया जा रहा है और उसको कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए बाद में मौका दिया जा रहा है, उसको बाद में अवसर दिया जा रहा है, जो कि विकल्प गलत हो गया। अब हमारे पास केवल एक ही विकल्प बचा। देखिए, पहले अवधारणा का संपूर्ण रूप से परिचय दें और फिर उसकी बारीकियों पर आए। जैसे मान लीजिए बच्चे को आप बाइक के बारे में पढ़ा रहे हैं, तो बाइक पहले आप संपूर्ण के बारे में जानकारी देंगे, उसके बाद बताएंगे कि इसमें पेट्रोल इंजन होता है, इसमें किस टेक्नोलॉजी पर ये इन, काम करती है इंजन, ये सभी चीज़ें आप बाद में आएंगे। पहले आप बाइक का संपूर्ण बच्चे को नॉलेज देंगे। वहीं बोला जा रहा है कि पहले अवधारणा का संपूर्ण रूप से परिचय दें और उसकी बारीकियों पर बाद में आए, यानी कि पूर्ण से अंश की ओर, जो कि ऑप्शन नंबर तीन की बात कर रहा है। ऑप्शन नंबर तीन बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा।
दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा। साथ ही साथ प्रीवियस ईयर अगर आप सभी शिफ्टों के subject wise complete paper solution को डिटेल में देखने के लिए इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।